नमस्कार, Prabhasakshi के खास कार्यक्रम शौर्य पथ में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकित सिंह और हमेशा की तरह इस कार्यक्रम में मौजूद हैं हमारे विशेष मेहमान brigadier DS Tripathi sir. Sir बहुत स्वागत है और लगातार युद्ध की चर्चा हम कर रहे हैं और आज भी इसी से शुरुआत करते हैं।
Thank you जी।
अमेरिका और यूरोपीय यूनियन में रूस-यूक्रेन लड़ाई को लेकर लगातार उथल-पुथल मची हुई है सर, क्योंकि हम सब ने देखा और घबराहट भी देखी जा रही है। रूस आगे बढ़ता जा रहा है, पीछे हटने को या बातचीत के रास्ते पर आने के लिए वो बिल्कुल तैयार नहीं हो रहा है और पुतिन का रुख लगातार इसकी ओर इशारा भी कर रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ऐसे में यूरोपीय यूनियन और अमेरिका को भी रूस धमकाने से पीछे नहीं हट रहा है और वो शुरू से ऐसा देखा जाए तो जब से युद्ध शुरू हुआ रूस का जो एटीट्यूड रहा है वो अभी वर्तमान में बना हुआ है।
वैसे ही रहा है, बिल्कुल।
ऐसे में अमेरिकी चुनाव में कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर ट्रंप जीत गए तो जैसे वह कहते रहे हैं कि हम एक दिन में युद्ध को ख़त्म करा देंगे, ऐसे में क्या यूक्रेन को तो मजबूत होना ही पड़ेगा।
हम्म।
ऐसे में आपको क्या लगता है कि वाकई इस बात में दम है, रूस पर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और साथ ही साथ भारत और विश्व पर क्या इसका असर पड़ेगा?
अंकित देखिए, हम इस बार जो बात कर रहे हैं अभी बिल्कुल आपने जो प्रश्न उठाए हैं, मैं कहूँगा युद्ध से हटकर युद्ध से आगे का प्रश्न है ये।
हम्म। हम्म। हाँ, ये मतलब जैसे इंडिया 2047 की बात करता है ना, <laughs> वैसे ही अभी 2025-26 की बात हो रही है ये।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, क्योंकि देखिए 2 साल तीसरे साल में युद्ध आ गया और हम लोग तो शुरू से कह रहे हैं कि इतना लंबा चलेगा युद्ध।
हम्म। हम्म, क्योंकि एक आध महीना बाद तो अब विंटर शुरू हो जाएंगे रूस में।
बिल्कुल, बिल्कुल। और हम लोग शुरू से कह रहे हैं कि ये युद्ध लंबा चलेगा और जहां भी हमने कहा कि हमने एनालाइज किया था कि अमेरिका का जहां-जहां इन्वॉल्वमेंट हुआ ये युद्ध बढ़ा है और जिस तरह से हालात थे उस तरह से ये होना था, इस तरह था।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
लेकिन देखिए सबसे पहले हम ये देख लें जरा शॉर्ट टर्म में कि हुआ क्या है।
हम्म, हम्म।
अभी देखिए वही चीज़ चल रही है, ड्रोन और मिसाइल अटैक चल रहे हैं वहां पर।
हम्म, हम्म, हम्म।
आ, लेकिन एक जो एंगल इसमें आ गया है ज़ैपोरिज़िया का मामला।
हम्म।
ज़ैपोरिज़िया आपको देखिए सबसे बड़ा पावर प्लांट था, न्यूक्लियर पावर पावर प्लांट, और उसका तकरीबन 60% तो एक्सपोर्ट हो रहा था यूरोपियन कंट्रीज को, जो पावर उसका था, लेकिन अभी वो बंद है और कब्जा अभी उसके ऊपर रूस का है।
हम्म।
वो कब्जा जो है यूक्रेन या मैं कहूँगा यूरोपियन यूनियन छोड़ना नहीं चाहेंगे वहाँ का, क्योंकि हम पिछली बार भी बात किए थे कि देखिए यूक्रेन की हालत क्या है।
बिल्कुल।
यूक्रेन नेट एक्सपोर्टर था एनर्जी का 2022 से पहले, वो तकरीबन पंद्रह हज़ार मेगावाट से ज़्यादा ही जो है एक्सपोर्ट करता था।
हम्म, हम्म। हम्म।
अब उसकी हालत है कि बारह हज़ार मेगावाट तो इंपोर्ट कर रहा है, उसके पास है नहीं। तो ये कंडीशंस आ गई हैं। रूस लगातार आगे बढ़ता जा रहा है। हमने पिछली बार बात किया था, अद्विका ले ले चुका है, उससे आगे भी बढ़ गया है करीब 10-15 किलोमीटर।
हम्म।
रूस ने डोनेस्क रीजन में और खार्किव में अपने हमले बहुत तेज कर दिए, मिसाइल से लेकर के बाकी।
हम्म।
और देखिए ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट इलाके हैं दोनों के लिए। खार्किव कीव के बाद सबसे बड़ा टाउन है, सिटी है मैं कहूँगा, इंडस्ट्रियल बेस सबसे बड़ा है यूक्रेन का। उसमें मिलिट्री इंडस्ट्रियल बेस है, नॉर्मल इंडस्ट्रियल बेस है। उस पर अगर कब्जा हो गया तो ये समझिए कि पूरी इंडस्ट्रियल, जो भी इंडस्ट्रियल एरिया है, बेस है, वो यूक्रेन का ख़त्म हो जाएगा, सब आ जाएगा रूस के अंदर।
हम्म।
डोनेस्क का भी वही हाल है।
बिल्कुल।
और डोनेस्क रूस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्रीमिया के लिए उसको और ज़्यादा पैर फैलाने की जगह मिल जाएगी।
बिल्कुल।
तो ये दोनों चीज़ें हैं जहां पर कि अब वो कॉन्सेंट्रेट कर रहा है, क्योंकि उसने जो एरिया 18% एरिया, पहले 20% किया था शुरू में, 18% एरिया कैप्चर करके और उसने वहां पर अपने डिफेंसेस मजबूत कर लिए हैं, जिसको अब ये कुछ नहीं कर पाएगा यूक्रेन, न कर पाया ना कर पाएगा, क्योंकि एक साल हो गया उसके जो ऑफेंसिव था जो उसने शुरू किया था।
बिल्कुल।
दूसरा देखिए, उसके साथ हम लोग बात कर चुके हैं जो एमनिशन शॉर्टेज है यूक्रेन की, वो और जो उनको पैसे नहीं मिल पा रहे हैं, चाहे अमेरिका से या अपोजिशन देखिए बहुत चल रहा है अभी बाकी देशों में, यूरोप का हम आगे देखेंगे। लेटेस्ट लेटेस्ट अभी सिर्फ ये है कि अमेरिका ने कुछ उनको आर्म्स एमनिशन तकरीबन पाँच हज़ार ए के राइफल्स और आरपीजी, रॉकेट्स, मशीन गन्स, बस यही सपोर्ट, वो भी जो उन्होंने Iran से कैप्चर किया था और उनके कोर्ट ने बोला कि नहीं ठीक है ये कैप्चर्ड है और एज ए कंपनसेशन अमेरिका ले सकता है, तो वो उन्होंने वेपन्स अभी देने के लिए बोला है कि वो इसके देंगे, जो सीज्ड वेपन्स हैं ए के फोर्टी सेवन, आर पी जी और ये जो हैं छोटे मोटे यही हैं।
छोटे मोटे सपोर्ट उसको मिल रहा है वेपन। हम्म। हम्म।
और लेटेस्ट ये है कि देखिए जपोरिजिया का मामला थोड़ा तूल पकड़ रहा है क्योंकि न्यूक्लियर है, वहाँ पर मिसाइल गिरी थी, ड्रोन्स का अटैक हुआ था, रूस ने बोला था यूक्रेन ने किया, यूक्रेन ने बोला कि रूस खुद ही कर रहा है, लेकिन इसे पूरी दुनिया या मैं कहूँगा यूरोपियन यूनियन डरी हुई है, क्योंकि वहाँ से अगर कुछ हो गया प्रॉब्लम तो ये बहुत ज़्यादा उधर फैल जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो आज मेरे ख्याल से जो यूनाइटेड नेशंस में न्यूक्लियर वॉच डॉग है उनकी मीटिंग है इसके बारे में दोनों में, और वो इसमें देखेंगे कि क्या हो रहा है। अब अगर थोड़ा हम इस पर आए, युद्ध छोड़ के जो इम्प्लीकेशन है जिसकी हम बात कर रहे थे, आप देखिए हो क्या रहा है।
डिप्लोमेसी, हाँ।
यूक्रेन की हालत ये है, वो ऐसी जगह में अब जा रहा है
जहाँ से निकलना मुश्किल है।
जहां से वो निकल तो पाया नहीं अभी वो, और लड़ाई उसके हाथ से निकल गई।
हाँ, मतलब एक दलदल में फंस चुका है जहाँ से वो नीचे ही जा रहा है, ऊपर मुश्किल हो रही है।
बिल्कुल, अब बहुत मुश्किल हो रहा है। अब क्या हो रहा है, अब बात चल रही है वहां भी अंडरग्राउंड की शांति की बात, कि कैसे हो युद्ध को रोका जाए।
हम्म हम्म।
और वो भी एक ऐसी चीज है जहां पर कि यूक्रेन शुरू से जाना नहीं चाहता।
हम्म।
वो जो है बातचीत की टेबल पर बोल बोल चुका है कि नहीं बैठना चाहता है।
नहीं आना चाहता,
उसने जो अपने दस पॉइंट दिए थे उसी पर जाना चाहता है, जो कि ना रूस को एक्सेप्टेबल है और बाकी भी कह रहे हैं कि ये सारा तो उसको एक्सेप्टेबल नहीं होगा। तो ये नेगोशिएटिंग टेबल पर भी बैठना, और लेकिन उसकी मजबूरी है क्योंकि उसको जबरदस्ती उस पर बैठना पड़ेगा जिस तरह के हालात अभी हो रहे हैं। आप देख लीजिए क्या हालत है, पचास परसेंट जो है यूक्रेन जमींदोज जिसे कहते हैं ना, जमीन में मिट्टी में मिल गया है।
खत्म हो गया है।
चार करोड़ की पॉपुलेशन में बड़ी मुश्किल से डेढ़ एक करोड़ वहां पड़ी हुई है, एक करोड़ से ऊपर बाहर जा चुके हैं, मारे गए हैं लाखों, कई डिस्प्लेस हो गए हैं, तो किस पता ही लग रहा है इनका।
हम्म।
दूसरा देखिए, हम रूस की तरफ अगर देखते हैं, जो आपने बात कही थी कि पुतिन तो अब वो आगे तो बढ़ रहे हैं, उनके ऊपर तो कुछ हुआ नहीं उतना नुकसान जितना लोग सोच रहे थे, वो हुआ नहीं,
हम्म। कितने तरह के अब बैन भी लगे,
सब कुछ हुआ। यही नहीं लगा जा रहा था रूस का भी नहीं, रूस ने सोचा कि बहुत जल्दी हम सब कर लेंगे, वो भी नहीं हुआ, वो भी नहीं हुआ। लेकिन रूस अपनी जगह कायम है। उस वही बिल्कुल वही मैं कह रहा हूं कि उसने अपना एम लेके चलता रहा कि अब हम ऐसे करेंगे।
लेकिन उसने हड़बड़ाहट भी नहीं दिखाई है। हम्म, ताकि उस पे ये ना कहे जो जिस तरीके से इसराइल को कहा जा रहा है कि आपने पब्लिक को, नॉर्मल लोगों को आपने टारगेट किया, लेकिन रूस इससे बचने की कोशिश कर रहा है।
हाँ बिल्कुल, वो चीज वो चीज नहीं है, वो चीज नहीं है। दूसरी चीज देखिए, मुझे लग रहा है कि अब पुतिन की जो पॉलिसी है वो है कि नाटो, अमेरिका, यूक्रेन की तो बात ही नहीं करते, उस, उनके लिए तो कहते हैं कुछ नहीं है।
हम्म।
यूरोपियन यूनियन को, नाटो को और इंक्लूडिंग अपना अमेरिका को थका दो, वॉर फटीग जिसे कहते हैं, उनसे थका दो और एक डर पैदा करो।
हम्म।
कभी न्यूक्लियर का डर, कभी उन्होंने बेलारूस में मिसाइल डिप्लॉय कर दी, कभी जो अपने अभी वो बढ़ाए जा रहे हैं अपने सेना को कहीं भी ले जाने के लिए।
हम्म हम्म।
इसके साथ साथ सीरिया में रूस का इन्वॉल्वमेंट रुका नहीं है, वो चालू है सीरिया में। और ये जो अभी हमास और इजराइल की लड़ाई है, वहाँ भी रूस जो है इन्वॉल्व हो रहा है।
हम्म।
तो इस तरह करके वो ड, वो डरा भी रहे हैं और इनको थकावट भी हो रही है। और देखिए एक्चुअली इसका इफेक्ट हो रहा है यूरोप में, देखिए कितना डेमोन्स्ट्रेशन प्रदर्शन हो रहे हैं वहाँ दोनों के लिए। तो ये जो है दूसरी चीज, एक और वो चीज दिए जा रहे हैं कि अगर उनकी शर्त नहीं मानी गई तो ये सालों साल लड़ाई चलती रहेगी। देखिए जो मेदवेदेव हैं, जो पहले राष्ट्रपति थे, अभी एडवाइजर हैं सिक्योरिटी, उन्होंने बड़ा साफ बोला है कि ये दसों साल लड़ाई चलती रहेगी।
हम्म।
और इसमें नुकसान किसका हुआ? यूक्रेन का जो होना था हो गया होगा तो इन्हीं का, अपना यूरोपियन यूनियन और उसका।
बिल्कुल।
तो ये भी एक डर है यूरोप को लेके, कंप्लीट लोगों को ये डर है कि इतनी ज्यादा लड़ाई अगर ये चलती रही तो होगा क्या फिर। दूसरा देखिए, अब ये भी है, हम मिडिल ईस्ट की बात कर रहे थे, वहाँ से भी हटना नहीं चाहते कि वहाँ भी कुछ ना कुछ करके अमेरिका को वहाँ एंगेज रखो नॉर्थ को।
बैकफुट पे रखे हो।
वही केस है हौतीज और इनको हिजबुल्लाह के, उनको मदद करते रहो और रेड सी में जो है इनको इन्वॉल्वमेंट चलती रहने दो। तो ये जो है एक पॉलिसी तो मुझे लग रहा है कि इनकी पुतिन की है। दूसरी जो पुतिन जो कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि अपने जो उन्होंने गेन्स लिए हैं यूक्रेन में उसको काबिज करो, पूरा वहाँ फिक्स कर लो कि उसको वहाँ से उनको कोई हटा नहीं पाया।
हम्म हम्म
दूसरा, उन्होंने अपनी मिलिट्री प्रोडक्शन बढ़ा दिया।
हम्म।
अभी देखिए उन्होंने बोला है कि एक लाख चालीस हज़ार और रिक्रूट करेंगे, कॉन्स्क्रिप्ट कॉन्स्क्रिप्शन करेंगे आ, अपनी लड़ाई के लिए सोल्जर्स का उन्होंने। और मैं थोड़ा सा इन्होंने अपनी इकॉनमी भी बढ़ा रहे, इतने सैंक्शंस लगे देखिए दस हज़ार के आसपास, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने कहा कि टूट जाएगी कमर, डाउन हो जाएगा, नहीं हुआ। एक रूबल जो 2022 में, अप्रैल लीजिए आप, उस समय 78 से 80 डॉलर था, इतना होने के बावजूद अभी भी 90 93 है, मतलब बहुत ज़्यादा फर्क कुछ नहीं पड़ा है।
इवन बढ़ाई है।
वही देखा, अगर देखा जाए उन टर्म्स में तो यस, तो फिर जो है इनको इनकी कमर तो टूटी नहीं।
हम्म हम्म। भारत का इसमें बड़ा रोल है।
मिलिट्री इन्होंने बिल्कुल देखिए बहुत रोल है।
<laughs>
और इसलिए मैं एक और चीज पर आता हूं आपको कि जो लड़ाई के बाद जो सैंक्शंस लगे, इनिशियल जो प्रॉब्लम थी, इन्फ्लेशन रूस का तकरीबन 18% हो गया था 2022 में लड़ाई के बाद।
हम्म। बिल्कुल।
अब जो है वो साढ़े सात आठ, मतलब पौने आठ, साढ़े सात परसेंट के आसपास, पॉइंट टू इधर उधर है, सेवन पॉइंट सेवन परसेंट है कुछ एग्जैक्ट है, तो कोई खास फर्क नहीं पड़ा, बल्कि डाउन हो गया उसका।
हम्म।
तो तो उसकी जो लिविंग है, कॉस्ट ऑफ लिविंग बाकी जो उनके लोगों का है वो चल रहा है, लेकिन यूरोपियन यूनियन में उथल पुथल मच गया था, आपको पता ही है, हर एक चीज कॉस्टली हो गई थी।
हम्म। अभी भी है।
अभी भी ये देखिए उनका इन्फ्लेशन था जर्मनी जैसे देशों का माइनस में जा रहे थे, डिफ्लेशन था, वो 11% तक पहुंच गए थे, जो अब आकर के चार पांच परसेंट परसेंट पर रुके हैं।
हम्म।
सभी देखिए यहाँ पर जो अभी है, आ, मैं अगर यूरोपियन यूनियन की बात करूं तो उनका इन्फ्लेशन रेट तीन से लेकर सात परसेंट तक है, जो उनके लिए काफ़ी हाई है। तो वो उनका जो है उनके ऊपर अभी भी फर्क काफ़ी पड़ रहा है। उनकी जो रूस की जो एक्सपोर्ट्स थी मिनरल्स की, एनर्जी की, रेयर अर्थ की, मेटल्स की, रेयर मेटल्स की, वो चली रही है, रुकी नहीं है, और काफ़ी कुछ यूरोप वेस्ट में ही जा रहा है, तो ये भी उनका चल रहा है।
हम्म।
तीसरी चीज़ क्या हुआ है रूस के साथ, चाइना, नॉर्थ कोरिया, Iran, इनको लेके उनका नेक्सस बन गया है। दूसरी चीज़, रूस ने दुनिया को ये दिखाया है कि अमेरिका और नाटो मिलकर के, यूरोपियन यूनियन मिलकर के, वेस्ट जो हैं ये अपनी चीज़ें बोलते हैं कि world order based on rule of law, international rule of law, कह रहे वो तो हो ही नहीं रहा है, ये तो अपने जो है डराए धमकाए जा रहे हैं सभी को।
hmm.
हमने वो उन्होंने बोला कि हमें नहीं होने देंगे।
बिल्कुल।
और ये चीज वो ग्लोबल साउथ जो है वहां ले जा रहे हैं, अफ्रीका में ले जा रहे हैं, इसका भी इफेक्ट हो रहा है।
हम्म।
तो लोग जो पहले वेस्ट ने अपना बना रखा था, अपने को दिखा रहे थे, वो चीज कम हो रही है।
वेस्ट कमजोर हुआ मतलब।
बिल्कुल बिल्कुल हो रहा है। हम आगे देखेंगे कि इसमें भी फर्क पड़ रहा है। और चाइना के चाइना को लोग मिलते जा रहे हैं अभी, अगर इस तरह देखा जाए तो। दूसरी चीज जो इसमें है, एक मैं पढ़ रहा था रिपोर्ट, देखिए यूके में ही रिपोर्ट है, यूके और अमेरिकन थिंक टैंक की रिपोर्ट है, जो उन्होंने इनके थिंक टैंक्स हैं, विशिष्ट लोग हैं जिन्होंने बैठ करके डिस्कशन किया है। उनका यह कहना है कि अगर इस तरह इकोनॉमी रूस की जो चल रही है, वेपन प्रोडक्शन जिस तरह से चल रहा है, तो सात से दस साल तक लड़ाई इस लेवल की सस्टेन कर सकता है जी।
रूस।
ये है इस लेवल पर अगर वो आगे बढ़ा तो तब तो और भी कर लेगा। तो ये इनका कहना है। दूसरा हुआ क्या है, बाकी जगह देखिए क्या हुआ है यूरोप में। यूरोप जो सोचा था कि इन्होंने नाटो और बाकी चीज़ों करने के बाद इनका डिफेंस एक्सपेंडिचर ये लोग कर्ब कर लेंगे, कम कर लेंगे वन परसेंट ऑफ जीडीपी। फिर उन्होंने कहा कि टू परसेंट तो कम से कम, और देखिए वन परसेंट भी जीडीपी बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
अब टू परसेंट इनको करना पड़ेगा, हो सकता है उससे भी ज़्यादा जाए, क्योंकि अब सबको तो इंडिविजुअली डर डर, डर लगने लगा ना कि भाई ये क्या कर देगा हमें पता नहीं है।
बहुत बड़ी बात है। बिल्कुल।
इसका मतलब अगर हम, और दूसरी चीज देखिए, इनके रिजर्व्स खत्म हो गए हैं।
हम्म।
इन्होंने जो भी आर्म्स अम्यूनिशन रिजर्व्स खत्म हो गए हैं, फैक्ट्रियां बना नहीं पा रही हैं इनकी, यूक्रेन में इसीलिए कुछ जा नहीं पा रहा है। तो क्या सवाल ये उठता है कि क्या नाटो फेल हो गया? एक एक रूस के सामने नाटो बेसहाय हो गया, उनके पास तो ना आर्म्स है, ना अम्यूनिशन है, ना वो यूक्रेन को कुछ कर पा रहे हैं, तो अपनी जो उनके ऊपर होगा तो कैसे क्या कर पाएंगे?
ये बड़ी बात है।
पहली बार हुआ ये देखिए कि ये एक लड़ाई है, वर्ल्ड वॉर टू के बाद पहली बार इतनी लगातार चलती हुई लड़ाई है। बाकी जो हुई है इराक और में रुक रुक के होती रही छह महीने बाद, लेकिन ये लड़ाई लगातार दो साल से ज्यादा चल रही है, जिसको कि ये रोक नहीं पा रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
और ग्लोबल साउथ में जैसे मैं आपको कह रहा था कि अब रूस चाइना की एंट्री हो रही है, इंडिया भी, भारत तो है ही है, मैं भारत की एंट्री हर जगह है एक्चुअली, मैं वो आगे हम देखेंगे, but North Korea, Iran, Africa में देखिए ये सब आ रहे हैं और ये सब जो है अब चैलेंज कर रहे हैं।
हम्म। नहीं, भारत की एंट्री हर जगह है, लेकिन तरीका अलग है।
वही वो हम आगे आएंगे उसमें, लेकिन मैं कह रहा हूं कि ये जो देश हैं अभी, चाइना, नॉर्थ कोरिया, अफ्रीका के कुछ देश हैं, Iran है, अब तो ये चैलेंज कर रहे हैं सीधा अपना अमेरिका को और वेस्ट को कि आप आइए हम देखते हैं, हम भी करेंगे।
बिल्कुल।
अब ये चीज चल रही है, क्योंकि देखिए कहीं भी हम जब अ, अभी इजराइल ने जो अटैक किया था इजिप्शियन इनके एम्बेसी में Iran के, सबसे पहले इन्होंने अमेरिका ने बोल दिया कि हमारा कोई हाथ नहीं है।
हम्म।
मॉस्को अटैक हुआ था, अमेरिका ने पहली हाथ बोल दिया कि हमारा हाथ नहीं है।
इसका मतलब जो फियर फैक्टर में जो हम बात कर रहे थे, डर का भाव जो पुतिन पैदा करना चाहते थे, वो शायद हो रहा है।
हम्म। हो रहा है, बिल्कुल।
तो एक तो चीज देखिए, जो वर्ल्ड ऑर्डर में जो चेंज होने में एक, एक, एक ये चीज आएगी। दूसरी देखिए, रूस और चाइना का, चीन का ट्रेड आपस में इनका मिलिट्री से बाकी चीज देखिए ये भी बढ़ गया है।
हम्म।
और ये जो है तकरीबन आ, मतलब पहले 190 बिलियन डॉलर क्या है तो 240 बिलियन डॉलर तक चला गया। तो आप समझ लीजिए कि कितना ज़्यादा आपस में इनका ट्रेड बढ़ा है।
बिल्कुल।
दूसरी चीज़, हम ग्लोबल साउथ और बाकी जो बात कर रहे थे, हम तकरीबन दो तिहाई देशों में अब चीन, रूस और बाकी देशों की एंट्री हो रही है, इनके साथ ये आ रहे हैं। आप अगर आप ये देखिए, <clears throat> सिर्फ छोटी सी एक एग्जाम्पल अगर आप लीजिए, जो हम आगे भी देखेंगे कि अभी यूनाइटेड नेशंस में जब भी <clears throat> वोटिंग होती है, इजराइल पर ही होती है, तो आप देखिए 120 तक देश ऐसे हैं जो कि फॉर वोट किए हैं, जो कि अमेरिका नहीं चाहता था।
हम्म। हम्म।
सिर्फ 14 ही थे उसके फेवर में, हम आगे देखेंगे।
बिल्कुल।
तो इसका मतलब तो यही आता है कि वो चीज़, वो होल्ड या डर या जो ये दिखा रहे थे, वो चीज़ नहीं रह गई है बाकी देशों में। उसके अलावा इतने अभी मिलिट्री कोऑपरेशंस आपस में देश कर रहे हैं, इतने और एसोसिएशंस और वो कोऑपरेशंस बनते जा रहे हैं। दूसरी चीज़ें, <clears throat> अभी तक लगता था कि लड़ाई ऐसी होगी, शुरुआत जैसे हुई थी, बट देखिए अभी cyber, space, info warfare, drone warfare और न्यूक्लियर वॉरफेयर का जो ये तलवार है वो हमेशा लटकी रहती है कि ये चीज़ कम नहीं होने वाली है।
हम्म।
तो बाकी देशों को भी लग रहा है कि भाई ये तो इसके बिना काम चलेगा नहीं, तो ये इसकी भी होड़ अब आगे बढ़ने वाली है। और अभी ऐसा भी नहीं है कि ये अगर हम थोड़ा सा वेस्ट की तरफ देखें कि वेस्ट में इन्होंने किया क्या, अभी देखिए इन्होंने क्या किया, मान लीजिए फिनलैंड आ गया नाटो में। अब फिनलैंड के आने से हुआ क्या, इनकी जो बाउंड्री है जो इनको और सिक्योर करना पड़ेगा, तकरीबन साढ़े आठ सौ किलोमीटर बढ़ गई है, उस पर भी तो उनको डिप्लॉय करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
और अभी देखिए इनको पहले चालीस हजार इन्होंने ट्रुप्स डिप्लॉयड थे नाटो में, अब तकरीबन जो इनका एस्टिमेट है कि दो लाख के आसपास डिप्लॉय करने पड़ेंगे, तो खर्च तो इनका बढ़ेगा इसकी वजह से।
हम्म। हम्म।
अगर आप यूक्रेन की बात कीजिए तो देखिए इन्होंने ऑलरेडी 380 बिलियन डॉलर प्लेज कर चुके हैं कि हम यूक्रेन में खर्च करेंगे, देंगे, जिसमें से कि 120 बिलियन डॉलर तो सिर्फ मिलिट्री एड है। अब ये कहां से आ रहा है?
हम्म।
इन्हीं का है, अमेरिका या नाटो का है, यूक्रेन का तो नहीं, रूस का तो है नहीं, बाकी किसी का है नहीं।
बिल्कुल।
तो इसका पूरा का पूरा भार तो इनके ऊपर ही जा रहा है।
और अभी करीब इसका वही हम कह रहे हैं कि देखिए दस हजार सैंक्शंस लगाए, तकरीबन 320 बिलियन डॉलर जो रशिया कहता है इनका फ्रोजन एसेट्स हैं बाहर, तब भी रूस आगे जाता जा रहा है।
हम्म। बढ़ रहा है।
तो उसको देख करके लगता नहीं कि कुछ फर्क इस पर पड़ रहा है। और यूएसए और यूरोपियन यूनियन की डिफेंस पर एक्सपेंडिचर बढ़ता ही जा रहा है और बढ़ता ही जाएगा, कि वो कम होगा नहीं। ट्रंप का जो हम आपने बात किया था, ट्रंप का व्यू हमें पता है, शुरू में ही जब वो प्रेसिडेंट थे तभी नाटो नाटो का एक्सपेंशन में या नाटो के एक्सपेंडिचर पर उन्होंने साफ कह दिया था कि भाई आपको बियर करना पड़ेगा, हम नहीं दे पाएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
उनका व्यू अभी भी वही चलेगा। और इस लड़ाई तो तो बहुत साफ कहते हैं कि हम तो खत्म कर देंगे। कैसे खत्म करेंगे? अगर रूस को मान उनको रूस को मनवाएंगे तभी तो खत्म होगा, और रूस तभी मानेगा जब यूक्रेन का हिस्सा लेगा।
बिल्कुल।
तो यूक्रेन तो सबसे बड़ा डर यूक्रेन को ये है कि हमारा हिस्सा जाएगा। दूसरा एक और नई चीज आ रही है यूरोपीय यूरोपियन देशों में भी कि कल को अगर यूक्रेन कहीं भी कब्जा इस तरह कर लेगा तो फिर तो ट्रम्प जैसे लोग तो यही कहेंगे कि ठीक है कुछ उसको दो और कुछ लेकर के सॉर्ट सॉर्ट आउट करो।
बिल्कुल।
तो एक नई चीज भी विश्व व्यवस्था में इस तरह की आ रही है कि अभी तक तो सब सोच रहे थे कि यही सुप्रीम है, इनके हिसाब से कैसे चलेंगे।
हम्म।
दूसरा <clears throat> अभी देखिए हम जो बात कर रहे थे जो साढ़े आठ सौ किलोमीटर और इनका मतलब ये देखिए आर्कटिक सी से लेकर के ब्लैक सी तक इतना लंबा चौड़ा एरिया हो गया। कहने का मतलब कि सिर्फ ट्रिप से ही नहीं होगा डिप्लॉयमेंट से, यहाँ इनको नेवी भी अपनी बढ़ानी पड़ेगी, इनको एयर एसेट्स भी बढ़ाने पड़ेंगे। और सवाल एक और उठता है, नाटो फेल हुआ साथ साथ क्या जो न्यूक्लियर डिटरेंस की बात चल रही थी क्या वो भी फेल हो गया?
हम्म।
क्योंकि उसके साथ भी लड़ाई चलती जा रही है। तो एक ये भी बहुत बड़ी चीज है। इकोनॉमिक वॉरफेयर, इस लड़ाई ने इकोनॉमिक वॉरफेयर को और ऐड कर दिया है कि एसेट्स फ्रोज कर दो, उनके सैंक्शंस लगाते रहो, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन पर देखिए स्विफ्ट पर लगा दिया था कि रूस और चाइना उसका वो नहीं कर पाएंगे। अब हो क्या रहा है, ब्रिक्स या बाकी देश मिलकर के नया एक फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन सिस्टम लाने लाने जा रहे हैं जिसमें अरब देश भी इन्वॉल्व होना चाहते हैं। तो एक एक नई चीज आ रही है। तो ये मोनोपोली वेस्ट की जो थी वो भी हटेगी, तो नुकसान आ, उनका उनका ही ज़्यादा हो रहा है।
हम्म।
फूड का देखिए, यूनाइटेड नेशंस का कहना है कि फूड पर जो food security rather food insecurity जो तकरीबन उनके डॉलर टर्म्स में 190 बिलियन डॉलर हुआ करती थी, वो 2022 या 2022 में कह रहे हैं वो कि बढ़ के दो मिलियन डॉलर हो गई।
हम्म।
आप समझ लीजिए कि कितना फ़र्क है फूड के ऊपर, और अभी तो और बढ़ जाएगी दो सौ बाईस तेईस चौबीस में, क्योंकि ये फूड जो यूक्रेन और रशिया से जा रहा था वो तकरीबन बंद है, हो नहीं पा रहा है।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये भी एक मेजर इशू है जो इसके साथ इनके साथ है।
हम्म।
और जो ग्रुपिंग्स की हम बात कर रहे थे तो वही है, ब्रिक्स, अरब लीग, सब अपने अपने वो कर रहे हैं कि अब हम डिपेंड नहीं रह सकते किसी के ऊपर भी।
किसी के ऊपर।
जो international order, rule of law की ये बात कर रहे थे, वो ज़्यादा अब रूस और चाइना दिखा रहे हैं अरब इनके तरफ, इजराइल के ऊपर।
बिल्कुल।
वही इजराइल, वही रूल ऑफ लॉ जो रूस को कहते हैं कि वायलेट किया था इंटरनेशनल ऑर्डर का, वो इजराइल कर रहा है, तो फिर आप वहाँ उसको सपोर्ट किए जा रहे हैं। तो ये एक और चीज़ आ रही है और इसकी वजह से विद इन कुछ थिंक टैंक यूरोपियन यूनियन के भी और अमेरिका के भी, वो भी उनके खिलाफ हो रहे हैं।
बिल्कुल, अ, वेस्ट का डबल फेस जो है वो उजागर हुआ है।
तो ये जो, और दूसरी चीज देखिए, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यूएनओ और उससे एफिलिएटेड, उनका भी कोलैप्स हो गए, because उनकी कोई सुन नहीं रहा है, वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं दोनों लड़ाई में, क्योंकि अभी तक तो वेस्ट ही अपने वैल्यू जो डिक्टेट कर रहा था कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए, तो वो भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है।
हम्म। बिल्कुल।
अब जो है जिन कंट्रीज की हम बात कर रहे थे, मेजॉरिटी अब देश जो हैं वो अपनी सॉवरेनिटी चाहते हैं, अपनी संप्रभुता चाहते हैं, वो किसी और के साथ नहीं चाहते, अपनी इकॉनमी, सेल्फ, अपनी सेफ्टी, कल्चरल आइडेंटिटी, अपनी डिफेंस प्रिपेयर्डनेस लेके चलना चाहते हैं। और यहाँ पर मैं लाऊंगा जो हम लोग भारत की या अपने प्रधानमंत्री मोदी जी की बात करते हैं, अब लोगों को रियलाइज हुआ है कि आत्मनिर्भरता हर एक चीज में कितना ज्यादा जरूरी है, हर एक चीज में, चाहे वो फूड सिक्योरिटी है, चाहे वो इकोनॉमिक सिक्योरिटी है, चाहे वो डिफेंस प्रिपेयर्डनेस है। और इसके साथ एक और चीज है जो बहुत जरूरी है और वो है जो भारत ने शुरू से रखा है, स्ट्रेटेजिक इंडिपेंडेंस फॉरेन अफेयर्स में।
बिल्कुल।
न तुम्हारी सुनेंगे ना उनकी सुनेंगे, अपनी करेंगे। अदरवाइज अभी तक कोई डरा धमका करके देशों को बोलता था कि अमेरिका बोलता था कि आप ये करोगे, रूस कहता था ये करोगे, या चीन ये कहते हैं वो करोगे।
हम्म।
तो ये एक चीज और आ गई है जो बाकी देश सोचने लगे हैं। भारत तो है ही है ऑलरेडी, लेकिन दूसरे देश भी इससे सोचने लगे हैं।
बिल्कुल।
और अभी तक देखिए होता क्या था, आप 1900 वर्ल्ड वॉर से लीजिए, 1942 से लीजिए और 1958 तक अगर आएंगे, बर्लिन से लेकर के और क्यूबा तक अगर आएंगे, तो इसमें होता क्या था, जो दो ही पार्टी कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व होती थी, भाई अमेरिका हुआ और ये हुए क्यूबा हुआ या रसा हो गया मैक्सिमम वो करके।
हम्म। रूस हुआ। अच्छा, क्यूबा।
अब देखिए क्या हो गया है, पीस पीस एफर्ट लाने में भी दो ही पीस होती थी, आपस में बात करते थे।
हम्म।
अब रूस यूक्रेन का पहला आपको याद है जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में 2000 पिछले साल अक्टूबर में जो पहली बात हुई थी दिसंबर में, उसमें 23 देश थे।
हम्म। बिल्कुल।
अभी जो स्वीडन स्विट्जरलैंड करने जा रहा था उसमें देखिए सत्तासी देश आने जा रहे थे। तो आप समझ सकते हैं कि कितना इन्वॉल्वमेंट बढ़ रहा है कि बाकी देश भी कह रहे हैं कि हम अलग बैठने वाले नहीं हैं, हम भी जो हमें भी इससे फर्क पड़ रहा है।
हम्म।
तो ये जो है ये कुछ चीजें हैं जो कि करंट और फ्यूचर जो वर्ल्ड ऑर्डर की हम बात कर रहे हैं ना, उसमें फर्क जरूर डालेगा। और दुनिया के मैप पर भारत आ गया है, चीन है ही है, ब्राजील, टर्की, आ, आप लीजिए, चीन तो हमने नाम लिया ही है, एक सारे के सारे ऊपर आ रहे हैं कि हम भी प्लेयर्स हैं, ऐसे छोड़ करके आप जो है आ, कर नहीं सकते कुछ।
मजबूत हुआ है। हम्म। हम्म।
दूसरी चीज, कोई यूरोपियन यूरोप का देश आज तक वर्ल्ड वार के बाद कोई लड़ाई नहीं लड़ा है।
हम्म।
वर्ल्ड वॉर में भी वो खुद नहीं लड़ा है, उसने लड़वाए हैं लोगों को बाहर से लेकर के। ये मुख्य चीज देखिए, है कौन बैटल हार्डन? भारत है।
हम्म।
और इसीलिए भारत जो चीजें लेके चल रहा है वो लोग समझ रहे हैं कि ये भारत क्या कहना चाहता है।
बिल्कुल।
तो ये जो चीज है ये चलेगा, क्योंकि अभी जो चीज है अब वो नहीं चल पाएगी जिस तरह से है। लंबी लड़ाई में इस तरह की चीज चलती नहीं। और दूसरे जो देश हैं, देखिए अमेरिका भी अभी क्या कर रहा है, पेंटागन शुरू से लड़ाई फरवरी में हुई थी, मार्च से पेंटागन और क्रेमलिन की बातचीत जारी है, चीन और अमेरिका की बातचीत जारी है, भला कि बाकी जगह वो बताते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं।
हम्म।
चीन और रूस क्लोज आ गए हैं। तो अभी वर्ल्ड ऑर्डर में, विश्व व्यवस्था में इस लड़ाई का काफ़ी फर्क पड़ने वाला है और इसका असर अमेरिका और यूरोप, यूरोपियन देशों पर काफ़ी ज़्यादा पड़ेगा।
बिल्कुल। क्योंकि सर चुनावी मौसम है और एक लाइन खूब सुनाई दे रही है, खास करके भाजपा के बड़े नेता लगातार ये कह रहे हैं, अब हो सकता है लोगों का उत्साह वर्धन के लिए कह रहे हों, वोट पाने के लिए कह रहे हों या अपनी सरकार की ताकत दिखाने के लिए कह रहे हों कि घर में घुसकर मारेंगे। खुद PM Modi ने भी जब ये हम चर्चा कर रहे हैं उससे कुछ देर पहले ही उत्तराखंड में कहा है कि पहले जो सरकारें थी उसने दुश्मनों को बढ़ावा दिया है, उसने दुश्मनों को बताया कि हम कमज़ोर हैं, लेकिन आज हम हैं कि आतंकवादियों को घर में घुसकर मार रहे हैं। तो ऐसे में एक गार्जियन अखबार की रिपोर्ट आया, उसमें दावा किया गया कि पाकिस्तान में पिछले कुछ समय में तकरीबन 20 आतंकवादी मारे गए हैं और इसमें भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का हाथ है।
बिल्कुल।
अब ये जाहिर सी बात है कि कनाडा में हमने देखा है, कनाडा भी कुछ इसी तरीके का आरोप लगाया था, अमेरिका से भी कुछ इसी तरीके की शोर सुनाई दी थी।
बिल्कुल
अब पाकिस्तान ने हालांकि इस तरीके के आरोप नहीं लगाए हैं, अब तक खामोश है।
नहीं लगाए हैं।
तो ऐसे में क्या ये भारत की छवि खराब करने की कोशिश हो रही है या फिर वाकई घर में घुस के मारने का जो भारत का दावा है वो अब रफ्तार पकड़ता जा रहा है?
अंकित, मैं एक चीज़ इससे पहले कि हम उसमें जाएं, एक चीज़ कहना चाहूँगा, जो घर में घुस मारने, घुस कर मारने की बात चाहे Rajnath singh कह रहे हैं या प्रधानमंत्री कह रहे हैं, भारत की जनता पहले से कह रही है बिल्कुल, क्योंकि जो जिस तरह से कारनामे हो रहे थे, जिस तरह ये लोग हमारे यहाँ आ करके नुकसान कर रहे थे और हम कह रहे थे कि हमने प्रोटेस्ट किया है, ये हम जो है देखेंगे और करेंगे, वो वाली चीज़ से भारत की जनता थक चुकी थी।
हम्म। मोदी जी कह रहे हैं कि घर में घुस के मारो। हम्म हम्म।
भारत की जनता चाहती थी कि जो लोग ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि हम नहीं करते हैं, हम नहीं करते हैं, हम नहीं करना चाहते हैं, लेकिन जो लोग हमको, हमारी अखंडता को, संप्रभुता को, हमारे कल्चर को, हमारे हर एक चीज़ को, हमारा जो भाईचारा था उस पर नुकसान कर रहे हैं, तो इसके लिए तो कहीं भी कुछ करना हो हमें करना चाहिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये चीज़ तो आ रही थी।
हाँ, ये चीज बार बार और रक्षा मंत्री भी बोल रहे हैं कि हम किसी को छेड़ते नहीं, अगर कोई हमें छेड़ेगा तो उसे हम छोड़ते नहीं हैं।
बिल्कुल। तो मैं कहूंगा कि जो वो कह रहे हैं वो भारत की जनता की आवाज है, जो अब वो उठा रहे हैं बीच में, तो वो, वो एक चीज है।
हम्म हम्म।
अब अगर हम आए, देखिए 5 अप्रैल की न्यूज़ है जो कि गार्डियन पेपर है उसमें आई थी, और उन्होंने ये कहा गया कि 20 लोग मारे गए हैं।
हम्म।
अभी 2-3 चीज़ें मैं सिर्फ इसमें जो उनके, उन्होंने उनकी रिपोर्ट में मैं उन्हीं का जिक्र करना चाहूँगा।
हाँ।
उन्होंने ये बोला है कि जो 3 नाम दिए, नाम तो उन्होंने नहीं दिए हैं, जो रिपोर्टर्स भी हैं उनका भी देख लीजिए, दो उनके हैं, एक जो है Pakistan के हैं, बट वो भी छोड़िए, रिपोर्टर्स तो सारे अपने जो उनको बोला जाता है उस हिसाब से वो काम करते हैं, उनकी कुछ वो नहीं है। बट इन्होंने जो बोला है कि कहाँ से आए हैं इनपुट्स, इन्होंने बोला कि दोनों देशों के इंटेलिजेंस ऑपरेटिव से आए हैं।
हम्म।
अब कौन है ये नहीं पता, राव कहाँ से उनको मिल गए, किधर से मिले हैं, रिटायर्ड मिले हैं या सर्विंग मिले हैं, कौन है, अब इसका उन्होंने कोई जिक्र नहीं किया है।
हम्म
दूसरा, उन्होंने ये भी कहा है कि कुछ डॉक्यूमेंट्स मिले हैं, उन डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से ये पता लगता है।
हम्म।
आगे चल के गार्डियन की रिपोर्ट में ही कहता है कि गार्डियन ने उन डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई नहीं किया है।
हम्म हम्म।
तो हम जानते हैं कि ये डॉक्यूमेंट कैसे क्या आते हैं, सब जानते हैं। अगर नहीं वेरीफाई किए तो उनको या तो पहले अब देख करके तो यही लग रहा है।
एजेंडा सेट करना हो।
दूसरी चीज, जब इन्होंने बोला कि 2016 से या 2020 से चल रहा है ये चीज है बाई अनलोन गनमैन, तो ये इलेक्शन के टाइम में क्यों रिपोर्ट लेके आए हैं?
हम्म।
अगर पहले हुआ 6 महीने, 8 महीने, 4 महीने, दस महीने, इतना टाइम तो इनको मुझे नहीं लगता कि इन्वेस्टिगेशन में लगा होगा कि तो पहले नहीं ला सकते थे, इलेक्शन के टाइम पे ला रहे हैं अभी दिखाने के लिए। दूसरा, इन्होंने खुद लिखा है, इनके जो भी रिसर्च इन्होंने कराया है, ये पॉलिसी पुलवामा के बाद बदली।
हम्म। हम्म।
जब यहाँ पर हमारे यहाँ अटैक हुआ उसके बाद इनका कहना है कि रॉ और बाकी जो एलिमेंट्स थे, इन्होंने कहा कि नहीं, जो हमारे ऊपर अटैक हो रहे हैं, जो लोग कर रहे हैं, जहां से कर रहे हैं, हमको वहीं पर उनको खत्म करना चाहिए।
हम्म।
और यही चीज जो मैं आपसे कह रहा था शुरू में ही, भारत की जनता कह रही थी कि कैसे आ रहे हो अंदर, कैसे आप आ रहे हैं, उनको तो बाहर ही खत्म करो, अंदर आएंगे नहीं तो पैसे होगे नहीं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये जनता पहले से कह रही थी जो ये पॉलिसी बनी। चलिए मानते हैं कि पॉलिसी बनाने में, करने में समय लगता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि भारत ने अपनी ये पॉलिसी बनाई है। लेकिन ये जरूर है कि अगर कुछ वो नुकसान करेगा, चूंकि जनता चाहती है तो गवर्नमेंट को तो करना ही पड़ेगा।
बिल्कुल।
तो वही चीज सामने है। लेकिन एक चीज इसमें और है, इनका कहना है कि मोसाद और केजीबी का देखा भारत ने, उन्होंने ये कहा कि सऊदी अरेबिया ने जो जमाल खशोगी के साथ किया था दो हज़ार अठारह में, कि उसको उन्होंने एम्बेसी में आ, मारा था, तो उनको ये था कि ये शिफ्ट हुआ भारत में सोच कि इस जो है जो जो टेररिस्ट बेसेज हैं जहाँ पर टेररिस्ट फलते फूलते हैं या काम करते हैं, वहाँ उनको टारगेट किया जाए।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
अब मुझे ये बताइए कि जब ये अटैक्स हुए हमारे बॉम्बे बम्बई में जो हुआ था, वो चाहे ब्लास्ट हुए थे, चाहे ताज का हुआ था, चाहे बेंगलोर में हुआ था, कहाँ था गार्डियन?
हम्म।
उसमें तो बड़ा क्लियर था, भारत ने एविडेंस दिए थे Pakistan के।
बिल्कुल।
आज भी कोई फॉरेन पेपर देख लीजिए, वो कहते हैं कि टेररिस्ट बेस Pakistan में है, पचास से ज्यादा एजेंसी।
हम्म।
अभी देखिए Iran के साथ क्या हुआ था Pakistan का, उसके बावजूद तीन चार दिन पहले एक और Iran के पोस्ट पर हमला हुआ और वही जैश आदिल बे जो कि Pakistan में बेस्ड है, उसी ने किया।
हम्म।
तो ये कोई नई चीज तो भारत ने कहा नहीं है और भारत के साथ ये होता ही रहा है। तो कहीं ना कहीं तो एक स्टॉप लगाना बहुत जरूरी था सरकार को, क्योंकि भारत की जनता ये चाहती थी, वो उन्होंने उनको सोचना पड़ा, पॉलिसी बनानी पड़ी।
बिल्कुल।
दूसरी चीज, Pakistan तो कभी नहीं बोला, अभी भी नहीं बोला है।
हम्म, Pakistan नहीं बोला है।
क्यों नहीं बोला है? अगर सही है, मैं नहीं कहता, भारत तो कहता है कि भाई हम क्यों करेंगे, वो तो आपस में इनकी जो तंजीमों की लड़ाई है उन्होंने की होगी।
हाँ। <coughs> हम्म।
अगर Pakistan अगर ये कहता है कि ये हैं जो बीस मारे गए हैं, खुद एक्नॉलेज करता है कि आतंकवादी हैं, इसका मतलब कि ये सारे आतंकवादी भारत में, जैसे गार्डियन ने लिखा है कि कुछ तो भारत के, भारत ने उनको घोषित किया हुआ था आतंकवादी, इसका मतलब कि Pakistan उनको पनाह दे रहा था, करता रहा है। तो अब आप डिक्लेयर कीजिए Pakistan को rogue state, terrorist state declare कीजिए, लेकिन वो पाक, Pakistan करेगा नहीं। और
और जनता की नजर में सरकार की कमजोरी भी जाएगी ना फिर।
बिल्कुल जा ही रही थी जनता, इसलिए तो कह रही थी कि भाई आप अपने लोगों को मर, हमारे लोग मरते जा रहे हैं, हमारे में घुस के आ जा रहे हैं, ये कर रहे हैं, आप कहते हैं हमारी कैपेबिलिटी है, तो कहाँ है वो कैपेबिलिटी, दिखाइए।
हाँ। हम्म। इससे बढ़िया है बताओ ही नहीं।
बिल्कुल। तो वो चीज जो है जैसे भी है। दूसरी चीज, इनका कहना है कि डायरेक्ट कोई भारत से नहीं आया, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स वहां से इन्होंने लोगों को लिए, वहां से हायर के किए, पाकिस्तानीज को लिए। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा, वो कह रहे हैं कि भारत से कुछ नहीं हुआ।
यूएई से हायर किए, हायर किसको किए? पाकिस्तानियों को किए। डेढ़ लाख से लेके दो ढाई लाख रुपए की जो ये बात कर रहे हैं, बोला बाद में पंद्रह लाख देंगे, ये करेंगे। एक बंदे, एक का केस उन्होंने दिया था। तो सब कुछ वहां हो रहा है, तो फिर आप डायरेक्टली फिर किस किस एंगल से बता रहे हैं कि ये सारा भारत ने किया।
हाँ।
वही उन्होंने शाहिद लतीफ़ की बात की जो जैश का कमांडर था, जो अक्टूबर में मारा गया था। तो अब ये चीज़ें लेके चल रहे हैं। उसमें तो देखिए हाफिज सईद कहाँ है? हाफिज सईद को जिसको खुला वो कहते हैं आ, खुले बैल की तरह घूमता था सांड बंद करके, कहाँ है आजकल? इन्होंने खुद ही उसको आ, उसको अरेस्ट किया हुआ है। और मैं कहूँगा अरेस्ट नहीं किया है, उनको अपने सेफ्टी सिक्योरिटी में रखा है कि ये भी जो है अब इसका भी नंबर आ जाएगा और ये चला जाएगा। ये तो हाफिज सईद तो है, कहाँ उसकी आवाज़ निकलती है?
हम्म। लेकिन कोई तो होगा ना सर, देखिए रिपोर्ट्स तो आई हैं कि ये मारा गया वो मारा गया, लेकिन कोई तो होगा। अगर भारत पे सवाल उठ रहे हैं तो कहीं ना कहीं।
सब देखिए आपने चूंकि ये सवाल किया, आप मुझे बताइए, किसी एजेंसी को ले लीजिए, मोसाद को ले लीजिए, मोसाद ने घर में घुस के नहीं मारा है?
हम्म।
कितने एग्जाम्पल देख लीजिए आप, एंटेबे से लेकर के एंटेबे से लेकर के उगांडा के जो कितनी आप देख लीजिए, मोसाद ने तो डिक्लेयर कर रखा है।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
उसने तो अभी बोला था कि हाँ हमास के लीडर्स चाहे बाहर किसी देश में हो, हम छोड़ेंगे नहीं।
हम्म।
आप केजीबी की बात कीजिए, आप सीआईए की बात कीजिए, सीआईए ने गवर्नमेंट स्टॉप कीजिए, Iran, चिली, ग्वाटेमाला, देखिए क्या हुआ उसमें।
हम्म। बिल्कुल।
और इसी गार्डियन की मई 2017 की रिपोर्ट पढ़िएगा, इन्होंने ही लिखा था कि करीब इन्होंने एक सौ से या कुछ ज़्यादा किलिंग्स बताया था, जो कि इनका कहना था कि इन्होंने इसने सीआईए ने ऑर्गेनाइज किए हैं वर्ल्ड में।
हम्म। हम्म।
2017 की इनकी ही रिपोर्ट है, वो रिपोर्ट की जिक्र ये कहीं नहीं कर रहे हैं आज की डेट में, जहां की ये सारी चीजें हो रखी हैं।
हम्म।
तो सिर्फ इंडिया को टारगेट करना अलग ही बात है, लेकिन ये इन्होंने कहीं नहीं कहा कि जितने बीस की बात कर रहे हैं वो टेररिस्ट नहीं थे, वो सारे टेररिस्ट थे।
बिल्कुल। हम्म।
उनमें से कईयों ने, कईयों को भारत ने डिक्लेयर कर रखा था, लेकिन इनको बताने के बाद ये एक्शन नहीं ले रहे थे।
हम्म।
आधों को कह रहे थे हमारे यहाँ है ही नहीं,
हम्म।
कि हमारे यहाँ है नहीं, और उसके बाद वो खुले घूम रहे थे और फिर भी और कुछ करने में लगे हुए थे।
हम्म।
तो इस तरह तो अगर करेंगे तो कुछ ना कुछ एक्शन तो कहीं ना कहीं से आ, लेना पड़ेगा। मिलिटेंट, टोटली मिलिटेंट्स है, इसमें कोई डाउट नहीं है। दूसरा देखिए, वही जो आप पहले कह रहे थे, कनाडा ने ब्लेम किया, कोई एविडेंस नहीं दिया।
हम्म।
पन्नू का आया, एविडेंस नहीं है कोई। हाँ, इससे बात हुई, उससे बात हुई, वो सब जानते हैं कि कैसे क्या बात आ, हो सकती है। तो ये जो फार्मर रॉ एजेंट्स है उसकी बात कर रहे हैं, बात बात तो आ, समझ में नहीं आती है कि हाँ क्या है। लेकिन ये जो है आ, एक चीज मैं और कहूंगा, अगर ये रिपोर्ट सही है तो मैं कहूँगा कि बिल्कुल सही है, क्योंकि होना भी चाहिए।
<coughs>
मैं हम सीआईए की बात कर रहे थे, सारी आपको बताया हमने कि क्या-क्या उसने उन्होंने किया है, इतने ज़्यादा एक्शंस उनको हैं, आप कहीं मिला लीजिए।
हम्म।
और कभी सीआईए ने कहा है, अमेरिका ने कहा है कि हमने किया है, और ये खुद कर रहे हैं, इनकी खुद आ, खुद की रिपोर्ट कह रही है गार्डियन की, उस समय की जो हम अभी बात कर रहे थे।
बिल्कुल।
तो ये जो है <clears throat> अगर है तो मैं कहूँगा भारत दुनिया के नक्शे के ऊपर आ गया है कि भारत वो सब कर सकता है जो कि नेशनल इंटरेस्ट में होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
कोई अगर भारत की संप्रभुता और अखंडता पर चोट पहुंचाएगा, कल्चर और कल्चरल आइडेंटिटी पर चोट पहुंचाएगा, तो भारत वो सब करेगा जो इसे कहना करना चाहिए, चाहे वो देश के अंदर करना हो या कहीं और घुसकर मारना हो।
बिल्कुल।
तो ये एक चीज आ गई है इसके ऊपर। हालांकि भारत ने कहा है कि भाई हम डायरेक्टली तो इन्वॉल्व हैं नहीं इसमें, लेकिन अगर ये सही है
हम्म हम्म। तो भारत की ताकत, भारत की मजबूती देखने को मिलेगी।
तो सबको समझना पड़ेगा, इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में सबको समझना पड़ेगा कि भारत वो भारत नहीं है जो कि बस ऐसे बैठा रहेगा कि हम देखेंगे, करेंगे और सोचते रहेंगे।
बिल्कुल।
और जो भी है, चाहे वो Pakistan की अगर बात कीजिए तो सारे मिलिटेंट ग्रुप्स तो वहीं से हैं, जैसे आदिल, जैश मोहम्मद, LET, TTP, Afghan, Iran, मतलब Iran के अगेंस्ट सब कुछ वहीं से चल रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये जो है एक बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
और मैं ये कहूँगा ये एक स्ट्रेटेजिक मूव, सही स्ट्रेटेजिक मूव है कि जितने ये सिर उठाते हैं मिलिटेंट्स, उनका सिर पहले ही कुचल दिया जाना चाहिए। तो ये एक बहुत ज़रूरी है जो सब करते रहे हैं, भारत को भी करना चाहिए।
बिल्कुल।
और अराउंड द वर्ल्ड ये इंटेलिजेंसीज करती रही हैं। मैं अगर अगर अगेन मैं कहता हूं सही है तो मैं टोटली अपने इंटेलिजेंसीज को कॉम्प्लीमेंट करना चाहूंगा।
आप मतलब साथ खड़े हैं। बिल्कुल।
भारत की पूरी जनता उनके साथ रहेगी जब भी होगा, और जनता को आगे आने को कहेंगे तो देखिए हम तो पहले पूर्व सैनिक हैं, हम तो सबसे पहले आगे आएंगे, जहां वो कहेंगे भारत की जनता आएगी उनका साथ देने के लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल। सर हमने अभी Pakistan की बात कर ली, लेकिन बात फिर विपक्ष जो कहता है कि Pakistan की खैर नहीं और चीन से अभी फिलहाल बैर नहीं, तो जिस तरीके से चीन को लेकर नीतियां हैं और ख़ास करके अभी हमने देखा किस तरीके से Arunachal Pradesh को लेकर लगातार चीन अपने दावे कर रहा है, तेईस जगह के नाम भी बदले, वहाँ पे Arunachal में खुद रक्षा मंत्री Rajnath singh प्रचार करने गए, अमित शाह प्रचार करने गए, दोनों ने कहा कि एक इंच भी ज़मीन हमारा कोई नहीं ले सकता है।
हम्म, बिल्कुल। हम्म,
साथ ही साथ रक्षा मंत्री ने तो ये भी कहा कि उन्होंने अगर तीस किया है, हम भी ऐसा करें तो क्या होगा, आ, को, वो क्षेत्र तो मेरा नहीं हो जाएगा।
बिल्कुल।
लेकिन सर कहीं ना कहीं अगर हम आ, देखें तो इसको पढ़ने की कोशिश की जा रही है। चीन की जो नीति है वो हम सबको पता है कि विस्तारवाद की नीति है और इसको हर तरफ से पढ़ने की कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है।
तो ऐसे में इसका असर वैश्विक भारत पर तो हो ही रहा है, लेकिन वैश्विक स्तर पे आप इसको कैसे देखते हैं?
हम्म। अंकित देखिए, दो तीन चीज़ों पर इस पर बहुत हमें सोचने की ज़रूरत है।
हम्म।
<clears throat> Arunachal का मुद्दा हमेशा चीन उठाता रहा है।
हम्म।
<clears throat> पिछले <clears throat> एक महीने में मार्च से लीजिए तो चार बार वो Arunachal का मुद्दा उठा चुका है। कभी उसके फॉरेन मिनिस्टर, कभी उसके <clears throat> ली जियान जो उसके स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने ये मुद्दा उठाया है हम और अपनी ज्यूरिसडिक्शन की बात की। उन्होंने यहाँ तक कहा कि ये इलाका जो है पहले चीन के ज्यूरिसडिक्शन में था, एडमिनिस्ट्रेशन इससे पहले कि भारत ने उसको एडमिनिस्टर किया। तो मेरा कहने का मतलब कि देखिए चीन लगातार Arunachal का हिस्सा उठाया जा रहा है। दूसरी चीज, इलेक्शन के टाइम
इलेक्शन के टाइम ये ज़्यादा हो गया,
ज्यादा हो रहा है और हर जगह देखिए रिपोर्ट आ रही थी कि भारत के इलेक्शन में चीन चाहेगा मैनिपुलेट करना, चाहेगा इलेक्ट्रॉनिक और आईटी जो मीन्स हैं उसके साथ कुछ न कुछ करेगा, वो ओपिनियन जो है चेंज करने के लिए।
हम्म।
तीसरी चीज है जो हम शुरू में ही मैं वो करना चाहता था कि चीन की जो आप कह रहे थे पॉलिसी नीतियां, चीन शांति से काम करता है।
हम्म।
हालांकि मैं ये कहूंगा, मैं ये कहूंगा शी जिनपिंग थोड़े से उतावले हैं, इनके पहने के कोई लीडर देख लीजिए, देंग शियाओपिंग देखिए, माओ देखिए, कोई वो आराम से चुपचाप लेकिन काम करते रहे हैं, इतना एग्रेसिव नहीं, ये थोड़े एग्रेसिव तो हैं, पहली बात।
कहेगा कुछ और करेगा कुछ।
अब इन तीन चीजों को अगर देखिए तो इसने क्या पॉलिसी लगाई, ताइवान के बारे में भी कुछ नहीं बोल रहा है, वो कह रहा है कि ये तो हमारा है, हम कोई जल्दीबाजी में नहीं है।
हम्म। हम्म।
2040 का उसने रखा हुआ है शी जिनपिंग ने कि तब तक हमने करना, उसे पहले कर लिया ताइवान को अपने में, अच्छा ही है, नहीं तो बाद में। मैं ये कहना चाहता हूं, मैं कहने का मेरा मकसद ये था कि Arunachal के लिए भी जरूर कोई ना कोई वो नीति बना रहा होगा जिसको हमें जरूर बहुत बहुत ज़्यादा जरूरत है, और उससे ज़्यादा जरूरी है कि हम अपनी मजबूती वहां रखें।
हम्म। पढ़ने की जरूरत है।
अगर हमें भी चीन के अंदर घुसने की जरूरत पड़े तो हमें करना पड़ेगा इसके लिए। अब मैं इस पर आऊं, जो इनकी बात चीतें ये लोग कर रहे हैं कि अभी एक तो बड़ा क्लियर है कि बॉर्डर डिमार्केटेड है नहीं, चीन भी कह रहा है हम भी कहते हैं, लेकिन हम कहते हैं कि जहां तक थे वहां तक तो है भाई, जहां तक थे वहां पर आना चाहिए।
हम्म हम्म।
अब ये बॉर्डर देखिए, वास्तव में अगर आप ग्राउंड लेवल पर भी देखिए तो ये चार मेन सेक्टर में डिवाइड किया हुआ है, eastern sector, central sector, western sector और सिक्किम का एरिया, सिक्किम का सेक्टर है।
हम्म।
और जो सदर्न तिब्बत का एरिया आता है, जो Arunachal हम वाला जो हमारे एरिया है जिसको चीन अपना कहता है, वो <clears throat> चीन कहता है कि हमेशा से जो सदर्न सेक्टर है, तिब्बत और Arunachal, तिब्बत का हिस्सा मानते हुए कि हमेशा से उनके पास रहा है, ये आ, उनका कहना है।
हम्म।
हमने भारत ने शुरू से कहते आ रहे हैं कि ये तो अनएक्सेप्टेबल है और ये बेतुकी बात कर रहे हैं, ये बेतुकी बात कर रहे हैं, उटपटांग बात कर रहे हैं।
बिल्कुल।
लेकिन ये चीज़ें देखिए, 11 मार्च को उनके फॉरेन मिनिस्टर ने बोली, 15 को उनके फिर जो डिफेंस मिनिस्टर ने बोली, फिर उनके जो मैं ली जियान की बात कर रहा हूँ, जो उनको स्पोक्स पर्सन है, वो इसकी बात कर रहे हैं। और इसी बीच में देखिए, अमेरिका ने हालांकि हमेशा जो है भारत के साथ रहा है और अमेरिका ने 16 मार्च को ये बोल दिया था कि भाई उनके जो स्टेट डिपार्टमेंट के डिप्टी स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने बड़ा <clears throat> साफ बोला कि अमेरिका ने Arunachal को भारत का अभिन्न अंग मान लिया है और उसी पर कायम है।
बिल्कुल।
अब कितना कायम रहता है वो तो है, लेकिन मैं मानना पड़ेगा कि कम से कम ये तो चीन के खिलाफ तो अभी है, लेकिन हालांकि देखिए मैं हम आगे बात करेंगे, चीन से वो भी बातचीत कर रहे हैं।
चीन के खिलाफ तो अभी उसकी नीति रहेगी।
उन्होंने शी जिनपिंग को वहाँ बुलाया था, इनकी ट्रेजरी सेक्रेटरी वहाँ गई थी चीन में, तो ये बातचीत तो इनकी चलिए, मिलिट्री टू मिलिट्री टॉक्स अभी पिछले ही महीने इनकी हुई हैं, तो ये सब चीज़ें भी चल रही हैं।
बिल्कुल।
लेकिन ये देखिए जो इन्होंने बाहर जा कर के ये चीज़ बात उन्होंने नहीं कही है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि अमेरिका को इसके बीच में दखल नहीं देना चाहिए, ये दो देशों का आपसी मामला है।
मामला है।
चलिए वो भी बात मानी जाए, लेकिन ये बिल्कुल सही है कि क्या नाम बदल देने से, इन्होंने पहली बार नाम नहीं बदले हैं, ये पिछले करीब छः सात सालों से नाम बदलते आ रहे हैं वहाँ के, और इनका ये कहना है कि इंडियन नाम से नहीं जाना जाएगा, ये जो नाम दे रहे हैं उसे जाना जाएगा।
हम्म। बदलने की कोशिश करते हैं।
और अभी इन्होंने तीस नाम रिलीज किए हैं, तीस जगहों के नाम उन्होंने इसके साथ Arunachal में इन्होंने किया था, और उन्होंने कहा था कि पार्ट ऑफ इनके जगनान जो स्टेट है चीन का, उसका हिस्सा है। तो ये इनका कहना है और नई चीज़ नहीं है, पहले से कहते आ रहे हैं। लेकिन नई क्या है कि ये लगातार रिपीटिशन, एक महीने में चार बार पांच बार रिपीट करना, और अभी इलेक्शन के टाइम ये चीज़ ले आना।
हम्म।
और हमारी तरफ से बिल्कुल हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने, आपने जब बताया Rajnath singh हमारे डिफेंस मिनिस्टर ऑलरेडी Arunachal में हैं, वहाँ पर उन्होंने बड़ा साफ संदेश दिया है, और प्रधानमंत्री ने तो ये संदेश दे ही दिया है। बल्कि प्रधानमंत्री ने तो यहाँ तक कहा कल कि भाई अगर कहीं भी आगे बढ़ना है तो पहले बॉर्डर डिस्प्यूट जो है सेटल करना पड़ेगा। चीन की जहां तक बात है, देखिए चौदह स्टेट्स के साथ उसकी बाउंड्री है, लैंड एंड सी दोनों। चौदह में बारह के साथ तो उसने तकरीबन सेट कर लिया है, सिर्फ भारत और भूटान के साथ नहीं किया है उसने अभी, क्योंकि वो अपने टर्म्स पर चाहता है और वो नहीं देखना चाहता, ना समझना चाहता है कि जो उसको बताया जा रहा है।
हम्म।
और बारह के साथ भी देखिए अगर सेटल किया है उसने, तो उन स्टेट्स को देखिए मनी और मसल पावर पर हुआ है।
हम्म।
और वो चीज़ वो पता है उसको कि भारत के खिलाफ तो उसने देख लिया, पिछले दो सालों में देख लिया कि वो चल नहीं पाएगा।
करके देख लिया, बिल्कुल।
हालांकि साउथ चाइना सी में ताइवान के साथ तो मसल पावर और वो अपना दिखाई रहा है। और ये इसकी पुरानी हैबिट है, देखिए पुरानी आदत है चीन की रीनेमिंग की। 2011, 2021, 2023 और अभी 2024 में उसने नाम बदले हैं Arunachal में स्टेट्स का। तो पहली बार नहीं है, पहले भी उसने कहा है। और मैं एक, एक कहूँगा जो आपसे मैं कहना चाह रहा था पहले, लेकिन मैंने कहा कि इसके बाद बताएं कि इतनी ज़्यादा नाम जो बदलने की कोशिश कर रहा है, नक्शे बदलने की कोशिश कर रहा है। देखिए डेढ़ साल पहले, दो साल पहले जब गए थे हमारे प्रधानमंत्री वहाँ, तब भी उसने मानचित्र जो दिखाया था वहाँ नक्शा, उसमें इन पार्ट्स को अपने में दिखाया था। तो मैं ये कहूँगा कि चीन जो है दुनिया में कार्टोग्राफिक लड़ाई, कार्टोग्राफिक वॉर कर रहा है, मानचित्र की लड़ाई।
हम्म हम्म।
तो अब वो एक चीज उसने शुरू कर दी है, मानचित्र की लड़ाई। उसने देखा कि पहले इसी पर ओपिनियन बिल्ड करो और मानचित्र की लड़ाई, या मैं कहूँगा कि मानचित्र और नक्शा ही है, नक्शों के हिसाब से जो है ये आक्रमण एक नई चीज शुरू करो। नहीं तो देखिए 19 बॉर्डर मैनेजमेंट टॉक्स हमारी हो चुकी हैं उन्नीस सौ तिरानवे से जब से बातचीत इनसे हुई थी। फिर भी इसने जो हमारे Arunachal के स्पोर्ट्स पर्सन पिछली बार गए थे उनके यहाँ उशू के लिए, वहाँ पर उसने स्टेपल्ड वीसा दिए थे। अगर ये बातचीत बातचीत अगर हो गया तो नहीं होना चाहिए था। 25 राउंड इसने बातचीत की है भूटान के साथ बाउंड्री बॉर्डर सेटलमेंट के लिए। कोई खास नतीजा नहीं निकला, लेकिन पिछले में कुछ में लग रहा था कि भूटान शायद उसके मनी और मसल पावर के चक्कर में आ जाए, लेकिन अभी प्रधानमंत्री की जो विजिट वहाँ हुई, उससे पहले हमारे एनएसए भी गए थे, फॉरेन मिनिस्टर भी गए थे, तो मुझे लग रहा है कि भूटान अब जो चाल है वो मैं कहूँगा चीन की चाल समझ गया है जो भारत समझाना चाहता था।
हम्म हम्म। स्थिर हो गया है। हम्म।
तो वो जो है, और इसलिए मैं एक और कह रहा हूं, देखिए रूस ने बोला है कि रूस चाइना की जो मित्रता है, फ्रेंडशिप है, वो सदियों के लिए है, मतलब नेवर एंडिंग है। 2008 में चीन ने रूस के साथ अपना बाउंड्री सेटलमेंट किया था तकरीबन, लेकिन अभी भी तकरीबन 200 किलोमीटर का एक हेक्साजी आइलैंड का एरिया है जिसको अपना दिखाता है।
हम्म। बिल्कुल।
अभी भी जो सदर्न एंड है रूस का, जो थोड़ा सा निकला हुआ है, सी में जाता है और चीन के साथ है, उसमें धीरे धीरे चीन के लोग जाके सेटल हो रहे हैं।
हम्म।
ये भी चीज आ रही है वहां पर। तो ये कि किसी का इस मामले में ये हो नहीं सकता।
अब दो तीन चीज जो हमारे साथ हुई, देखिए आप गलवान क्लैश लीजिए, गलवान की जो लड़ाई लड़ाई हुई थी डोकलम में, और वहाँ पर ऑलरेडी इसको एक सबक जिसे हम कहते हैं चीन को मिल गई है कि भारत बाकियों की तरह नहीं है कि हम कुछ भी कर लें और ऐसे वो हमारे उसमें आ जाएगा।
हम्म।
क्योंकि एलएसी भी जो है जिसकी बात करता है कि वो फ्लूइड है, वो भी 1914 की एक ट्रीटी हुई थी लद्दाख और इनके बीच में, जिससे कि ये हुआ था।
हम्म।
लेकिन वो भी हालांकि नक्शे पर नहीं हुई थी, बट ग्राउंड पर अगर मान ली गई तो उसको मान के तो चलना चाहिए। अब टोटल बॉर्डर हमारा जो चीन के साथ है वो है तकरीबन तीन लाख चार सौ अड़तालीस किलोमीटर का।
बिल्कुल।
हम सिर्फ Arunachal देखें, बाकियों की नहीं मैं बात कर रहा हूँ कि हमारे पांच स्टेट का बॉर्डर उसके साथ है, उत्तरांचल है, हिमाचल है, जे एंड के है, ये Arunachal है और सिक्किम है, तो इनका बॉर्डर उसके साथ मिलता है। सबसे ज़्यादा जो है 1726 किलोमीटर का Arunachal के साथ है और उस पर जो है ये दिखाता है।
बिल्कुल।
हालांकि उसने जो हमारा उत्तरांचल में भी उसने किया था, नेपाल को इंस्टिगेट किया था, तो वो ये लेके चल रहा है और ये आग और सुलगती रखना चाहता है, तो ये उसका एम है।
नेपाल के जरिए।
हालांकि 2003 में एक एमओयू भारत से साइन हुआ था, उस समय की सरकार ने किया था, जिसमें भारत ने तिब्बत को रिकॉग्नाइज कर दिया था चाइना का पार्ट, और उस समय चीन ने सिक्किम को भारत का पार्ट रिकॉग्नाइज कर दिया था। जो दो 2013 का उसके बाद जो बॉर्डर एग्रीमेंट हुआ था उसमें बड़ा साफ लिखा गया था कि इसमें जो है कोई चेंज नहीं होना चाहिए बॉर्डर के ऊपर। That means कि जो स्टेटस को है मेंटेन होना चाहिए। अब ये स्टेटस को मेंटेन की से आगे बढ़ रहा है।
बिल्कुल।
ग्रे जोन बनाया गया था कि दोनों के बीच की जो एरिया है पेट्रोलिंग आप कर सकते हैं लेकिन रुकेंगे नहीं, वो भी ये वायलेट करने लगा, वहां जाके रुकने लगा।
हम्म।
तो ये सब चीजें हैं जिसको कि हम अब चीन के ऊपर डिपेंड नहीं कर सकते हैं। पहले हम क्यों कर रहे थे, डर रहे थे, वो डरा रहा था या हमको कुछ था, वो हम अब उसमें सोचने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि वो तो चीज खत्म हो गई। क्योंकि अब हम यही कह रहे हैं कि अड़तीस हजार स्क्वायर किलोमीटर का जो हमारा अक्साई चिन का एरिया है वो वो ऑलरेडी ऑक्यूपाई कर चुका है और उसके ऊपर हमें फोकस करना है। अगर वो नहीं मान रहा है, हमको ये कहना पड़ेगा कि अगर एग्रीमेंट 2013 का अगर वायलेट कर रहा है तो हम भी बोलेंगे कि तिब्बत जो है वो गलत हमने आ, इन, इनसे कर दिया था, इनका नहीं है।
हम्म।
जो कि तिब्बत के लोग कह रहे हैं जो इधर रह रहे हैं, जो वहां से भागे हुए हैं।
हम्म।
अभी है क्या, चीन ने देखिए अपने आप को, मैंने कहा आपको कार्टोग्राफिक लड़ाई शुरू कर दी, साइकोलॉजिकल वॉर शुरू कर रहा है और पुराने एग्रीमेंट से हट रहा है।
हम्म।
दूसरा, वो जो है अपना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट काफ़ी बढ़ा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर तो उसने पहले ही बढ़ा लिया था, काफ़ी बढ़ा लिया था, अपनी मिलिट्री को रीऑर्गेनाइज कर दिया है, वेस्टर्न थिएटर कमांड वहाँ उसने बना दिया है, न्यू मिलिट्री गैरिजन्स बना दिए हैं, roads, bridges, highways, G six nine five जो उसका हाईवे है इतना लंबा है, तो वो जो है ऐसे कर कर काफ़ी चीज़ें अपनी बढ़ा ली है उसने यहाँ पर।
हम्म।
सवाल यह है भारत के ऊपर, मुख्य चीज़ तो ये है, भारत भी देखिए आगे बढ़ रहा है, पिछले कुछ सालों में काफ़ी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ है, आर्मी रीऑर्गेनाइजेशन हम अभी कुछ बढ़ाए हैं, कर रहे हैं।
हम्म।
अभी हमने जो आर्मी का रीऑर्गेनाइजेशन या रीऑर्गेनाइजेशन मैं कहूँगा डिप्लॉयमेंट जो वहाँ किया है, वो जो अभी इमीडिएट सामने चीज़ है उसके ऊपर कर रहे हैं।
हम्म।
भारत को एक जो अपनी सोट एनालिसिस है, S W O T, strength weakness, operation, जितनी भी हमारी जो ताकत है उसकी हम पूरी एनालिसिस करके और तब हमें करना पड़ेगा कि हमको किस किस चीज़ की उसने क्या कर लिया है, हमको उसको क्या करना है, और जहां जहां हमने वीकनेसेस हैं आइडेंटिफाई करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
देखिए हर जगह चीन स्ट्रांग पोजीशन में नहीं है। आप सिक्किम का इलाका लीजिए, डोकलम का इलाका लीजिए। क्यों डोकलम का इलाका लेना चाहता है वो भूटान से? क्योंकि वहां पर वो ऊपर आ जाएगा। अभी आज की तारीख में हम काफी स्ट्रेंथ में हैं डोकलम के इलाके में।
बिल्कुल।
मैं खुद रहा हूं डोकलम बटालियन में, हमें पता है कि हम ऊंची उस पर हैं वहां पर, और हम डोमिनेट कर सकते हैं, इसीलिए वो भूटान से डोकलम लेना चाहता है, जो हमारे ऊपर बहुत बड़ा उसके हिसाब से खतरा आ जाएगा। तो उन चीज़ों को देखना पड़ेगा, कहाँ हम स्ट्रेंथ पर हैं उनको हमें छोड़ना नहीं चाहिए। और ये भी देखना पड़ेगा कि कहाँ चीन कमजोर है, दस में से चार में तो होगा, उसको हम एक्सप्लॉइट करें, उसको डराएं कि तुम वहां करोगे, तुम पांच जगह आओगे, हम चार जगह अंदर जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो चीज अपनी स्ट्रेंथ हमें देखनी पड़ेगी और उसको ऑक्यूपाई करना पड़ेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हम कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ ये बोलना कि हम कर रहे हैं, हम सिर्फ पैसे दे रहे हैं, नहीं।
हम्म।
अगर हमें जरूरत है स्पीड फास्ट करने की और हमें बढ़ाना पड़े, तेजी लानी पड़ेगी, जिससे कि हम कभी पकड़े नहीं जाएं उसमें कि ये मुश्किल आ रही है।
हम्म, तेजी लानी होगी। हम्म।
दूसरी चीज, जो डिफेंसिव मेंटेलिटी हमारी थी कि हम डिफेंड करेंगे, <clears throat> यहां से आगे नहीं आने देंगे, वो चीज हमें बिल्कुल छोड़नी पड़ेगी।
बिल्कुल।
और हमको जहां हम हैं वहां तो हैं ही, हम ये देख लेंगे हम कहां तक आगे जा सकते हैं, वो तो हम ले लेंगे, जहां तक जाएंगे ले लेंगे।
हम्म, और कहाँ तक हमारा है।
मैं कह रहा हूं ये सोचना पड़ेगा यहां तो हम हैं ही, यहां से हम कितना आगे जा सकते हैं, वो हमारी स्ट्रेंथ कितनी है, और उस स्ट्रेंथ को मजबूत करना पड़ेगा कि हम आगे जाएं, सिर्फ डिफेंड करने के लिए नहीं बचे रहें।
बिल्कुल। बिल्कुल।
देखिए दुश्मन थोड़ा बहुत तो अंदर आएगा ही आएगा, बट अगर वो दस और हम बीस किलोमीटर चले जाएं तो हम आगे हैं।
हम्म।
हम हमको वो ताकत लानी पड़ेगी इस जगह पर। दूसरी चीज, देखिए, सिर्फ डिप्लोमेटिक बात करने से आजकल काम नहीं चलेगा। आपकी डिप्लोमेसी आपकी मिलिट्री बैकअप के साथ होगी तब लोग मानेंगे।
बिल्कुल।
आज अमेरिका और बाकी देश चल रहे थे किसकी वजह से? 150 से ऊपर बेसेज अमेरिका ने पूरी दुनिया में बना रखे हैं, जो एक लड़ाई अपनी जमीन पर नहीं लड़ता, किस लिए? क्योंकि वो अपनी डिप्लोमेसी ये दिखा के कर रहा है कि मैं यहां हूं।
Diplomacy power.
डिप्लोमेसी के साथ मिलिट्री बैकअप बहुत जरूरी है, वो पावर होना।
बिल्कुल।
और अब जो तीसरी चीज आ गई है इकोनॉमिक पावर भी, तो ये तीन चीज लेके हमें चलना जरूरी है।
हम्म।
बट मैं कैटेगराइज करूंगा इस चीन के साथ मिलिट्री, डिप्लोमेसी और इकोनॉमी, तीनों लेके ये चलना पड़ेगा, तभी हम आगे चल पाएंगे इसके साथ।
बिल्कुल।
दूसरी चीज ये है, जितने नेबरिंग कंट्रीज हैं चीन के, उसके साथ हमको ज़्यादा फ्रेंडली रहना पड़ेगा और उनके साथ जो भी डिफरेंसेस अभी भी हैं उसको जो है आगे लाएं और हम कहेंगे कि नहीं हम आपके साथ हैं।
हम्म।
इससे जो है इंडो पैसिफिक है, क्वाड है, बाकी है, उन सबको साथ लेके चीन के ऊपर और प्रेशर डालना पड़ेगा कि तुम अगर Arunachal, Arunachal पर की बात करोगे तो हम इन देशों से इसकी बात कराएंगे, हम इंडो पैसिफिक की भी कराएंगे, हम जो है, आ, तुम्हारी जो चाइनीज सी है उसमें भी कराएंगे।
बिल्कुल।
तो एक जो चीज़ है ये भी देखना पड़ेगा। मानसरोवर हम क्यों नहीं क्लेम कर रहे हैं कि हमारा है जमाने से,
हम्म।
क्यों हम कह रहे हैं कि हम सिर्फ रास्ता चाहिए और जाएंगे?
जबकि इतिहास तो हमारा है।
वही मैं कह रहा हूं, वो अगर अभी कार्टोग्राफिक वॉर कर रहा है तो हम क्यों नहीं कर रहे हैं उसके ऊपर ये चीज लेकर के, हमारे पुराने नक्शे से लेकर हर चीज दिखा करके।
हम्म।
दूसरी चीज, जो स्ट्रेटेजिक इंस्टॉलेशंस हमारे हैं उनको और क्लोज हमें करना पड़ेगा बॉर्डर के साथ और उनकी सिक्योरिटी देख करके, इसलिए कि हमें टर्न अराउंड टाइम के लिए कहीं जाना नहीं पड़े, आ, भागना नहीं पड़े इधर से उधर, क्योंकि आप हर एक चीज़ आपके साथ नहीं हो।
हम्म।
कहीं एयर पावर आपकी हो सकता है वो एयर में हमें नुकसान पहुंचाए, रेलवे में पहुंचाए, बाकी में पहुंचाए, तो ये सब चीज़ों को हमें देखना पड़ेगा। हालांकि ऑलरेडी है इंडो चाइना बॉर्डर जो बॉर्डर रोड्स प्रोग्राम है उसको लेके हम पढ़ रहे हैं, फेज वन टू थ्री चल रहा है, टू में ऑलरेडी पहुंच गए हैं, थ्री की भी बात हो रही है, बट जो हम बात करते हैं एक्सेलरेट करना पड़ेगा, तेजी लानी पड़ेगी इसमें।
बिल्कुल।
देखिए सैंतीस रोड तकरीबन बन गई हैं, आठ सौ किलोमीटर के आसपास टनल्स बन गई हैं, बट हम सिर्फ यही लेके चले हैं कि हमने ये बना दिया। मुझे आ, मेरे हिसाब से गवर्नमेंट को और जो हमारी फौज है उसको ये देखना पड़ेगा कितना और करना है, उसको हम कैसे और कितना ज़्यादा कर सकते हैं। दूसरा जो है आप देखिए हमारे जो नेबर्स हैं भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार, इनको हमें लेके चलना पड़ेगा कि चीन इनको जो है अपने मसल और मनी पावर के कब्जे में नहीं ले आए।
हम्म।
मालदीव्स को देखिए वो पूरा ले रहा है अभी, फिर भी हमको छोड़ना नहीं है, अपनी डिप्लोमेसी वहाँ चलती रहनी चाहिए, अपनी हेल्प चलती रही कि आगे के लिए भी तो है।
बिल्कुल।
हमारा सबसे देखिए वल्नरेबल इलाका, हम डोकलम की बात कर रहे थे, उसके साथ लगा हुआ है सिलीगुड़ी कॉरिडोर। जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर चिकन नेक जो हम कहते हैं, वो इलाका बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल है।
चिकन है।
क्योंकि पूरा हमारे नॉर्थ ईस्ट को काट देगा।
हम्म।
और डोकलम और भूटान से ट्रेड करके जहां वो 60 किलोमीटर सिर्फ एरिया वहां चाहता है और भूटान को 250 किलोमीटर का देना चाहता है, सिर्फ इस वजह से। उस पर हमें बहुत ख्याल रखना है।
बिल्कुल।
और इस कॉरिडोर में देखिए सेटलमेंट्स भी देखने पड़ेंगे कि कौन रह रहे हैं, किस तरह के लोग हैं, किस तरह लोग रहने चाहिए, और हमारा वहाँ मिलिट्री पावर बढ़ाना पड़ेगा।
बिल्कुल।
सिर्फ हम पैरामिलिट्री फोर्सेस को ऊपर छोड़ देंगे तो उससे हमारा काम नहीं चलेगा। उसके ऊपर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, अदरवाइज आगे चल के हमें काफ़ी प्रॉब्लम इसकी तरफ से आ सकती है, क्योंकि वो एक कॉरिडोर ऐसा है जिसे बहुत कुछ जाता है। हो सकता है आगे हम कभी इसके ऊपर अलग से बात करेंगे, बट हर एक चीज़ उधर से जाती है, तो उस इस चीज़ पर जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म, नॉर्थ ईस्ट पूरा कनेक्ट होता है उससे साथ।
दूसरा, जो बीआरआई इसकी चाइना की BRI belt and road initiative की जितनी कमियां हैं, Pakistan से लेकर के हर जगह कमी पीछे चल रहा है और लोगों को उसने डेट ट्रैप में डाल ही दिया है, इसको हमें और आगे लाना चाहिए।
<coughs> हम्म। हम्म।
ये भी इन्फो वॉरफेयर और जो भी हमारा है उसका सहारा हमको इसमें लेना चाहिए और इसमें हर हालत में इसको हमें आगे लेना बहुत ज़रूरी है। अमेरिका ने तो देखिए उनके नो अपनी रिपोर्ट में बोला है, उन्होंने पेंटागन ने भी कहा है कि भारत और चीन के बीच में लड़ाई एक बहुत बड़ी संभावना है।
हम्म।
अगर वो संभावना कर रहे हैं, उनकी स्टडी अगर ये कह रही है, तो क्या उस समय हमारा साथ देंगे या नहीं देंगे हम नहीं कह सकते। कहीं यूक्रेन वाली हालत तो नहीं होगी।
हम्म।
भारत को अपनी स्ट्रेटेजिक इंडिपेंडेंस लेके चलना पड़ेगा और उसके लिए अपनी स्ट्रेटजी का पुनर्निर्धारण करना पड़ेगा और इसको अपनी जो ताकत है उसको लेके चलना पड़ेगा इतनी मजबूत करके, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो ये मुश्किल हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
और देखिए भारत की जनता तो पूरा साथ है, जनता ये चाहती है कि ये होना चाहिए, तो ये चीज़ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और चीन का बखूबी जवाब चीन को मिलता रहेगा तो चीन आप आगे जाकर के खुद ही उसको शांत होना पड़ेगा, चुप रहना पड़ेगा, क्योंकि उसका पता लगेगा कि हो सकता है भारत स्थिति में आ जाए आ जाए आ गया है कि कई Arunachal वो हमारी तरफ कर सकता है।
बिल्कुल। अपने कार्यक्रम के आखिर में वही Israel Hamas, लेकिन इस बार थोड़ा सा मामला अलग है। आ, क्योंकि अब इजरायल हमास युद्ध रोचक मोड़ पे आ गया है। जिस तरीके से नेतन्याहू का बयान आया, नेतन्याहू पर जो बाइडेन का बयान आया और जिस तरीके से उन्होंने नाराजगी जताई नेतन्याहू को लेकर, तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि अमेरिका बैकफुट पर पूरी तरीके से आ चुका है।
बिल्कुल। जो बाइडेन का आया,
हालांकि आप बार-बार इस बात को कहते रहे हैं कि अमेरिका पर लगातार प्रेशर बन रहा है युद्ध को रुकवाने का।
बिल्कुल।
तो ऐसे में आ, अपना साफ तौर पे जो बाइडेन कह चुके हैं कि नेतन्याहू की आप युद्ध विराम लगाइए वरना फिर दिक्कत हो सकती है। तो इस पूरे मामले को लेकर आप कैसे देखते हैं?
अंकित देखिए, हम जैसे आपने कहा कि लड़ाई तो जो चल रही है चल रही है, एक ये चीज आ रही है कि ये भी <clears throat> यह लड़ाई भी रूस यूक्रेन की लड़ाई की तरह विश्व विश्व जो व्यवस्था है, वर्ल्ड ऑर्डर पर, उस पर इफेक्ट कर रहा है अब।
चल रही है, चलते रहे। हम्म।
और अभी देखिए <clears throat> थोड़ा सा अगर हम लड़ाई की बात लें तो नेतन्याहू ने वो तो प्रण कर लिया है कि हम राफा में वो जाएंगे ही जाएंगे, अटैक करेंगे ही करेंगे राफा में जा करके।
हम्म।
और हमास को कह रहे हैं कि राफा में हमास के मैक्सिमम लड़ाके वहाँ पर हैं, उनको हम मिटाना चाहते हैं। Iran पर हमने बात की थी पिछले महीने, पिछले हफ्ते, जो इजिप्ट में एम्बेसी है उस पर उन्होंने <clears throat> जो बॉम्बिंग की थी, जो इसराइल ने कहा हमने नहीं की है, अभी भी वो नहीं माना है उन्होंने, बट उसमें पाँच छः लोग मारे गए थे, जिसमें दो जनरल थे Iran के। Iran ने बोला है कि वो बदला लेगा इसका डायरेक्ट, जिसको इजराइल ने भी बोला है कि अगर हमारे ऊपर कुछ किया तो हम भी छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि ये मानना पड़ेगा कि Iran भी कर सकता है, कैपेबल है, उसके पास इधर हिजबुल्लाह है, उधर जो है हौतीज हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन Iran को भी पता है कि एक एक न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन से लेके हर एक चीज़ की कैपेबिलिटी इसने इजराइल ने अपने पास रखी हुई है। और अमेरिका ने भी बोल रखा है कि अगर इजराइल Iran डायरेक्ट हमला करता है तो अमेरिका साथ देगा इजराइल का।
हम्म।
तो <clears throat> कितनी बात बढ़ेगी एक वो भी है। पहले तो यही लगता था कि हो सकता है हिजबुल्लाह और इसी के साथ मिल करके Iran आ, कुछ करे, रिवेंज ले अपना। और इसमें देखिए दूसरी जो मेन चीज़ है, अभी जो उन्होंने कल परसों बॉम्बिंग की, काफ़ी बॉम्बिंग की है, और उसमें तो ये जो इस्माइल हानिया है, इसका हमास लीडर, उसके तीन बेटे मारे गए, जो अल शिफा के इन्होंने वहाँ पर गाजा में अटैक किया वहाँ।
हम्म।
<clears throat> तो ये जो है इजराइल चलता जा रहा है वो टेररिस्ट के अपने ढूंढते हुए। नेतन्याहू कहें कि नहीं हमने तो ये करना ही करना है। अब हालत यह है, पहले मैं इजराइल की बात करें, इजराइल में जनता पूरी सड़क पर आ गई है नेतन्याहू के अगेंस्ट।
हम्म।
इनके राइट विंग वाले हैं वो जो है चाहते हैं कि नहीं और स्ट्रिक्ट होना चाहिए, खात्मा करना है। <clears throat> लोग इलेक्शंस की मांग करने लगे हैं, लोग वहाँ पर कि दूसरा इलेक्शंस हो और कोई और आए। लोग हॉस्टेजेज इतने महीनों से हैं वहाँ पर, वो नहीं निकाल पा रहे हैं, उसके लिए लोग हताश हो गए हैं। तो ये जो चीज़ें कुछ आ रही हैं <clears throat> वो बिल्कुल नेतन्याहू के खिलाफ जा रही हैं, उनको ही पता है।
हम्म।
अमेरिका, यूरोपियन यूनियन में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, वहाँ पर देखिए कई देश हैं, कई यूरोपियन यूनियन के देश हैं, स्पेन, जर्मनी, हंगरी, इनको लीजिए, वो तो कह रहे हैं कि मदद बंद होनी चाहिए। कनाडा भी कह रहा है कि इनको मदद बंद होनी चाहिए इजराइल को, मिलिट्री जो हार्डवेयर दिया जा रहा है, सॉफ्टवेयर जो भी दिया जा रहा है, इनके यहाँ प्रदर्शन हो रहे हैं इजराइल के खिलाफ। लोग कह रहे हैं कि बहुत हो गया।
अमेरिका में खुद हो रहा है प्रदर्शन इतने ज़्यादा। जो अभी देखिए इनका वो है कि 50 परसेंट डेमोक्रेट्स जो इनके सर्वे में आ रहा है, वो खुद मतलब इनके जो सपोर्टर्स हैं डेमोक्रेट्स के, मतलब जो बाइडेन के, वो नहीं चाहते हैं कि इनको मदद जारी रहे और अब बहुत ज़्यादा वो कह रहे हैं कि ये इजराइल जाति कर रहा है, जिस तरह ये लड़ाई चल रही है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस चल रही है।
हम्म।
दुनिया के मैक्सिमम देश, अरब देश तो हैं ही, <clears throat> जो हम ग्लोबल साउथ की बात कर रहे हैं वो भी अगेंस्ट हैं, खास करके जिस तरह हैंडल हो रहा है कि भाई आप हमास कितने मारे हैं बता नहीं रहे हैं एग्जैक्ट, और कहीं खात्मा हो दिखता नजर नहीं आ रहा है, छः महीने हो गए और नॉर्मल लोग मारे जा रहे हैं।
हम्म। और लोग नॉर्मल लोग मर रहे हैं।
पैंतालीस परसेंट जो है स्ट्रक्चर गाजा का तबाह हो गया है, तो होगा कैसे? यूएनओ कह रहा है कि इतनी बड़ी भुखमरी तो कहीं देखी नहीं गई पिछले सालों में जिस तरह वहाँ चल रहा है, और ये सारी चीज़ें जो बाइडेन के अगेंस्ट जा रही हैं।
हम्म।
तो वो जो है इलेक्शन के टाइम उन्होंने परसों ही तो उन्होंने बात की नेतन्याहू से, आधे घंटे के बाद में उन्होंने यही चीज़ कही है कि भाई जो जिस तरह आप चल रहे हैं उस तरह से वो हमारे उस हिसाब से ठीक नहीं है, और ये गलती मत कीजिए ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बनाने की।
बिल्कुल। वो ठीक नहीं है। हम्म।
तो वो चीज़ जो है, और उन्होंने यही कहा, अपने एडमिनिस्ट्रेशन को उन्होंने बोला है कि जितनी जल्दी से जल्दी हो जो फूड एड सबसे ज़्यादा जैसे भी हो गाजा में पहुंचना चाहिए।
हम्म।
और इजराइल पर उन्होंने काफ़ी प्रेशर डाला हुआ है सीज फायर के लिए।
युद्ध विराम के लिए।
नेतन्याहू के उसमें जो उनके राइट विंग के लोग हैं वो नहीं चाहते हैं, जिस दिन वो सीज फायर करेंगे वो बाहर हो जाएंगे, तो वो भी वो नहीं चाहते। जो सबसे एक चीज़ है पोस्ट वार गाजा की क्या हालत होगी लड़ाई के बाद, उस पर सहमत नहीं बन रही है। वो काफ़ी दिनों से यूएसए, इजराइल और वेस्ट और ये तीन तो देश हैं बाकी, इजिप्ट, जॉर्डन और कतर मिलकर के बातचीत कर रहे हैं, उनके बीच में चल रही है, उस पर बातचीत सहमत नहीं बन पा रही है, पूरे विड्रॉल पर बातचीत सहमत नहीं हो रही, तो ये कैसे आएगा वो सबसे बड़ी ज़रूरी है, नहीं तो लड़ाई तो ये प्रोग्रेस करती जा रही है।
हम्म।
और इससे यही बात हो रही है, इस लड़ाई में दुनिया बट रही है, ये फिर वही चीज़ आ रही है।
बिल्कुल।
आप देखिए ह्यूमन राइट्स काउंसिल जो है उसने 5 अप्रैल को एक रिजोल्यूशन अडॉप्ट किया है इजराइल के खिलाफ में, जो कहता है कि इजराइल को वॉर क्राइम्स की के लिए अकाउंटेबल करना चाहिए, जो आज तक नहीं हुआ, अमेरिका नहीं चाहता था, बट ये हुआ है वहाँ पर।
बिल्कुल।
इसका मतलब कि उतने देश तो इसके अगेंस्ट जा रहे हैं टोटल उसमें।
हम्म।
और इसीलिए देखिए सीआईए डायरेक्टर जा रहे हैं अब कैरो में, इजिप्शियन प्रेसिडेंट से वो कतर में और जॉर्डन इन लोगों से मिलेंगे, और नेचुरली वो हमास और इनसे भी मिलेंगे, मोसाद के भी चीफ वहाँ जा रहे हैं। बेसिकली इसीलिए कि नहीं लाएंगे तो ये जो दुनिया में चीज़ हो रही है, जो साख इनकी गिर रही है और गिरती ही जाएगी।
हम्म।
और जो सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है सिविलियंस और जो वर्ल्ड वर्ल्ड किचन सेंटर वाला जो एड एड वर्कर्स के ऊपर इन्होंने अटैक किया है, हालांकि इजराइल ने गलती मानी है, अपने दो मिडिल रैंक ऑफिसर्स को और एक जनरल को उन्होंने, मिडिल रैंक ऑफिसर्स को तो उन्होंने डिसमिस कर दिया है इसमें, और एक जनरल को उन्होंने रिप्रिमांड किया है इसके लिए, लेकिन बात उससे बनने वाली है ही नहीं, क्योंकि इसका असर बहुत ज़्यादा हुआ है आगे जा करके इसमें।
बिल्कुल।
और देखिए इजराइल पब्लिक, मैंने कहा टोटली अगेंस्ट हो रही है, जो कभी सोचे नहीं थे कि इस तरह से होगा। लेकिन इजराइल की पब्लिक सात अक्टूबर की जो जो चीज़ हुई थी, मैं होलोकास्ट ही ये बोलते हैं, वो भूली नहीं है।
हम्म।
तो वो भी शांति करके आप उसको भुला नहीं सकते। तो नेतन्याहू की प्रॉब्लम ये भी है, अगर शांति में उनके साथ मान गए तो फिर तो वो खुद ही अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं और लोगों के ऊपर ये कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो और दूसरी इजराइल की जनता ये कह रही है कि हम कब तक पैलेस्टीन या इजराइल या इन टेररिस्ट ग्रुप के डर के साए में रहेंगे, एक वो भी चीज़ है, वो भी आ रही है। और चौथा जो है उनको एक नॉलेज करना कि हम जो है डरे हुए हैं, तो ये जो चीज़ें हैं ये उनके ऊपर आ रही हैं। लेकिन वो टू नेशन थ्योरी जो नहीं चाहते हैं पूरी दुनिया चाह रही है।
हम्म।
अब तो लगभग सभी चाह रहे हैं। यूनाइटेड नेशन में देखिए रिजोल्यूशन हुआ था कि पैलेस्टीन को परमानेंट वो दे दीजिए स्टेटस का या नेशन का दर्जा, लेकिन अमेरिका ने अपोज किया, लेकिन ये ऑब्जर्वर तो ही है वहाँ पर।
हम्म।
तो ये जो चीज़ है, <clears throat> जो इनके साथ के देश थे आ, इसके इजराइल के, यूएई, इजिप्ट, कतर, ये भी जो है अब हट रहे हैं मध्यस्थता से।
हम्म।
तो ये जो चीज़ें आ रही हैं ये इसीलिए इनको वार्निंग देना पड़ा मजबूरी में नेतन्याहू को कि ये ऐसा अब नहीं चलेगा। इसके आगे बाकी जो देश हैं, देखिए रूस और चाइना टोटली ब्लेम कर रहे हैं अमेरिका को कि अमेरिका हथियार दिए जा रहा है।
हम्म।
अरब देश यही कह रहे हैं, एक तरह शांति की बात कह रहा है अमेरिका और इसको हथियार दिए जा रहा है। अभी पंद्रह मिलियन डॉलर का उन्होंने बोला है कि हथियार देंगे, तो ये भी चीज़ इनके बरखिलाफ जा रहे हैं, बट वो रोक भी नहीं सकते इनको।
बिल्कुल।
और देखिए अब जो है जो इमर्जिंग पावर्स हैं उनकी आवाज़ ऊपर आ रही है। और इमर्जिंग पावर्स हम पहले कह चुके हैं, इंडिया, चाइना, ब्राज़ील, टर्की और भी जो ग्लोबल साउथ वाले देश हैं वो अब आगे आ रहे हैं कि भाई जापान और बाकी भी लेकर के साउथ कोरिया, कि अब ऐसे नहीं चलेगा, कब तक इस तरह हम चलाते रहेंगे। और ये सारे फेल हो रहे हैं वर्ल्ड इंस्टीट्यूशन, सिक्योरिटी काउंसिल कहिए, यूएन कहिए, उनकी कोई बात हो कि वहाँ सुन नहीं रहा है या वहाँ कोई वीटो कर दे रहा है, कुछ चल रहा है, तो इससे कोई खास फर्क तो पड़ना नहीं है।
हम्म।
और जो वेस्ट और बाकी कहते थे कि rule of law, world order ये चलना चाहिए, वो खुद नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ कुछ और दिखा रहे हैं, रूस यूक्रेन में कुछ और दिखा रहे हैं। तो इस वजह से ये जो अरब वर्ल्ड है एक तरह से निराश और हताश हो गया है।
अफ्रीका का भी वही हाल है। देखिए साउथ अफ्रीका तो उनके अगेंस्ट गया था यूएनओ में, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चला गया था। तो ये एक चीजें, कुछ चीजें ऐसी आ रही हैं जो कि इनके अगेंस्ट जा रही हैं, वेस्ट के, अमेरिका के, और इसकी वजह से नए देश आ रहे हैं जो ये कह रहे हैं कि आप अकेले नहीं कर सकते, हमको इन्वॉल्व होना पड़ेगा।
बिल्कुल।
और इसलिए ये देश देखिए हर एक चीज में अब इन्वॉल्व हो रहे हैं और इनकी हेगमनी जो कहते हैं, जो इनका वर्चस्व था इन देशों का, धीरे धीरे कम हो रहा है। तो ये व्यवस्था इनकी वजह से बदल रही है और बदलेगी। अभी देखिए यूएस की डिप्लोमेसी मानी जाती थी हमेशा, अब देखिए ये हर जगह डाउन हो गई है। इतने दिनों से ये घूम रहे हैं लेकिन कोई खास वो नहीं पड़ रहा है। और ये कहा जा रहा है, यूरोपियन यूनियन में कहा जा रहा है, <clears throat> अफ्रीका और अरब में कहा जा रहा है कि इसराइल ने एक नया वेपन ढूंढ लिया है, हंगर, लोगों को भूखा रखो, उसी से मरने दो।
हम्म।
यही हो रहा है वहां। जैसे कि आ, हमने कहा कि साइबर वॉरफेयर और चाइना का कार्टोग्राफिक वॉरफेयर और वहाँ <clears throat> वाटर बॉम्ब्स हो गए थे कि डैम डैम्स बस्ट कर दो और बाकी कर दो, उससे जो है Russia-Ukraine में, तो वही एक चीज़, ये नई तरह की चीज़ें आ रही हैं जो इफेक्ट कर रही हैं। <clears throat> मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। देखिए <clears throat> 27 अक्टूबर को जो रिजोल्यूशन अमेरिका ले आया था वहाँ, उसमें जो है 121 नेशंस ने उसको उसके साथ थे, 121 देश, 14 ने अगेंस्ट किया और चौवालीस एब्सटेन किए।
हम्म।
12 दिसंबर को उसमें अलग एक जो आ गया, उसमें एक सौ इक्यावन ने माना यूएन रिजोल्यूशन, चूंकि बाद में अमेरिका ने उसको कर दिया, वीटो कर दिया, बट देखिए ये बढ़ गया 121 से एक सौ इक्यावन, मतलब 30 देश और अमेरिका की पॉलिसी नहीं, अपनी पॉलिसी पर आ गए, बाकी देशों के साथ आ गए। तो ये जो है इवन लेटर देखिए दिसंबर में जब इन्होंने हौती के खिलाफ आप प्रॉस्पेरिटी गार्डियन शुरू किया था, सिर्फ 10 देश आगे आए थे कि उनके साथ देंगे, जिसमें कि इवन यूरोपियन यूनियन साथ नहीं था पूरा, इनके खुद के जो है कुछ यही वगैरह साथ में नहीं थे।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये देश अब निकलते जा रहे हैं और इसका नई न्यू वर्ल्ड ऑर्डर पर, विश्व व्यवस्था पर इसकी वजह से बहुत असर पड़ने वाला है।
बहुत असर पड़ने वाला है।
और इसकी वजह से अरब देश भी अपना वर्चस्व लेंगे, ग्लोबल साउथ अब ऊपर आएगा और ये जब आएंगे तो ग्लोबल साउथ का वॉइस वो भी जानते हैं कि भारत है और भारत ऊपर आ गया है इन देशों के, लेकिन भारत अकेले ऊपर नहीं आना चाहता, भारत सबको लेकर ऊपर आना चाहता है, सबकी आवाज लेकर के।
हम्म। हम्म।
और कहीं भी अब शांति व्यवस्था, चाहे यूक्रेन में देखिए, यूक्रेन रसा ने बोला मीडिएट करने के लिए, और यहाँ भी फीलर्स आ रहे हैं, तो भारत के बिना नहीं चल सकती। और भारत जब चलेगा तो ये ग्लोबल साउथ के जो सत्तासी देश हैं उनके साथ में लेके चलेगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो वर्ल्ड ऑर्डर, ये जो विश्व की जो व्यवस्था है जो थी, वो बदल रही है और बदलेगी।
बिल्कुल।
तो ये था हमारा कार्यक्रम शौर्यपथ और इसमें हमने हमेशा की तरह वैश्विक मुद्दों पर चर्चा की है और किस तरीके से पूरी दुनिया में उथल-पुथल मचा हुआ है और किस तरीके से सैन्य कार्रवाइयाँ चल रही हैं, उस पर हमने ब्रिगेडियर डीएस त्रिपाठी सर से बात की है। हमेशा की तरह ये कार्यक्रम आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, अगले सप्ताह फिर होगी मुलाकात।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।